हाँ भाई, हाँ भाई, हाँ भाई, मैं आ गया।
अबे
अबे ये क्या था? क्या हाल है सभी के? हाँ भाई, पढ़ाई होगी आज, ठीक है, पढ़ाई करेंगे भाई साहब। आ गया, आ गया, बच्चे कह रहे हैं सर आ जाओ। आ गया, आ गया, आ गया, आ गया। आज बहुत ही छोटा सा लेक्चर है, आज वाकई छोटा है। देखो मैं ऑनेस्टली बता देता हूँ स्टार्टिंग में ही, आज वाकई क्योंकि टॉपिक छोटा है, KINETIC THEORY OF GASES, इसमें कुछ है नहीं, है ना। वैसे मैं इसके साथ आइडियल गैस लॉज भी पढ़ाता हूँ जो कि केमिस्ट्री का पार्ट है। तो मैं नहीं जानता आपने केमिस्ट्री में कितना पढ़ा, कितना नहीं पढ़ा, अच्छा पढ़ा, बुरा पढ़ा, कितनी चीज़ पढ़ा, अच्छी बात है। मैं थोड़ा बहुत पढ़ाता हूँ, वो ज़्यादा नहीं पढ़ाऊंगा, ठीक है। आइडियल गैस लॉज थोड़ा थोड़ा पढ़ेंगे जितना अपने नीट के लिए यूजफुल है काइनेटिक थ्योरी के अंदर, ठीक है। जितने सवाल आ सकते हैं ऐसे समझ लो बस। अपन का कोर्स डेडिकेटेड है किसके लिए? नीट के लिए। तो नीट में जितने आ सकते हैं उसके आसपास का अपन आइडियल गैस लॉज भी पढ़ेंगे साथ में, ठीक है। तो भले ही आप ऊपर जो बैनर था काइनेटिक थ्योरी ऑफ गैस देख के आपने क्लिक किया था, ठीक है, अंदर आइडियल गैस लॉ निकलेगा, ठीक है। तो थोड़ा आपके साथ धोखा हुआ है, ये तो चीटिंग है थोड़ा सा, ठीक है। क्लास कब तक चलेगी बेटा? आज क्लास 6:20 तक खत्म हो जाएगी मेरे ख्याल से। 20 मिनट की क्लास है, छोटी सी। के टी जी, के थ्री जी जानते हो तुम लोग? के टी जी सब जानते हैं क्या? के थ्री जी आप लोग जानते हैं क्या है? के थ्री जी, के थ्री जी जानते हैं आप लोग? वीक में तीनों क्लास लाओ। हाँ बिल्कुल बेटा, क्लास एकदम बढ़ जाएगी अभी, ठीक है। के थ्री जी ये जानते हैं? नीट की डेट को लेके कृपया कोई भी यहाँ पे आप आ, आ, कोई भी यहाँ पे मिस इन्फॉर्मेशन ना दें और नीट की डेट को लेके कोई भी अफवाहें ना फैलाएं। अफवाहों का बाजार गर्म है, वो हम लोग नहीं, जो करे वो करे, ठीक है। के थ्री जी, क्या आप लोग के थ्री जी जानते हैं? के टी जी तो सब लोग जानते हैं, क्या आप लोग के थ्री जी जानते हैं? के थ्री जी जानते हैं? KINETIC THEORY OF GAS. K three G बेटा होता है कभी खुशी कभी गम, के थ्री जी, ठीक है। तो मैं बचपन में जब मैंने मेरे टीचर्स जब थे, जब मैं पढ़ने आता था, तो जब टीचर्स क्लास वास में बोलते थे कि आज हम लोग के टी जी पढ़ेंगे, अरे भैया ई का के थ्री जी मूवी पढ़ाएंगे क्या, मूवी वूवी चलेगी क्या? मैं सोचता था के थ्री जी के टी जी सेम है, बट दोनों अलग अलग थे। के जी एफ अलग है, ठीक है। के थ्री जी की बात कर रहे हैं, कभी खुशी कभी गम, ना जुदा होंगे हम, सदियों के हाथी बने हम। चलो आगे पढ़ाएं आज। कब तक है लेक्चर? एक बच्चा पूछ रहा है कब तक है लेक्चर, तो बेटा लेक्चर, लेक्चर जो लेता है बेटा वो बताएगा कि लेक्चर कब तक चलेगा। एक बच्चा पूछ रहा है कब तक है लेक्चर, तो बेटा लेक्चर तो हम लेते ही नहीं है, ठीक है। लेक्चर तो जो लेता है वो बताएगा, ठीक है। पढ़ाया जाए।
ये सॉन्ग याद है आपको, जिंदगी कैसी है पहेली हाय? भैया कैसे याद होगा, हम तो बहुत छोटे थे उस टाइम, पता नहीं रहे भी ना, तुमको पता नहीं कैसे याद है। कब से नीट की तैयारी कर रहे हो तुम? एक मिनट, जिंदगी कैसी है पहेली हाय, कभी हंसाए कभी रुला-, अरे भैया, अरे सर आप तो हमसे सीनियर हैं। अरे सर, सर आप भी आए, अरे आप तो मेरे से भी सीनियर निकले सर। पढ़ाया जाए भाई, बकवास बहुत हो गई, चलो शुरू करते हैं। बोलो साचे दरबार की जय, बोलो शेरा वाली माता की जय। बाकी सभी लोग अपने धर्म के नारे लगाएं, बिल्कुल बिल्कुल धार्मिक रहेंगे, माहौल बहुत अच्छा रखेंगे। सब लोग अपने अपने रिलीजन के नारे लगाएं, अपने अपने ऑलमाइटी को, अपने अपने गॉड को, अपने अपने भगवान को, अपने अपने क्राइस्ट को, अपने अपने अल्लाह को, जो सबके अपने अपने गॉड है, I respect every religion. So सब लोग अपने अपने भगवान को याद करें और हम लोग क्लास शुरू करते हैं। मैं तो हिंदू घर में पैदा हुआ तो मैं तो अपने हिंदू भगवान को बोलता हूँ, जो जिस घर में पैदा हुआ उसके हिसाब से। सब लोग जय बोल चुके हैं, चलो। और जेएमडी बोलना है जब सवाल आसान दिखे, जब लेक्चर की पेस धीमी दिखे तो मास्टर को डंडा कैसे मारना है, है? मास्टर को डंडा कैसे मारना है, है? कमेंट में क्या लिखना है? कमेंट में लिखना है जेएमडी, गाली नहीं देनी है, है ना। ये नहीं तेज पढ़ा मास्टर, कितना धीमे पढ़ाते हो, तुमसे तेज तो इंटरनेट एक्सप्लोरर चलता है, ठीक है। तो इस तरह से आप सरकाजम करके ट्रोल ना करें, ठीक है भाई, फिर लड़ाई हो जाएगी, फिर, फिर अपना पंगा हो जाएगा, ठीक है। जस्ट किडिंग। देखो मैं तुमसे बोलता हूँ, इन तीन घंटे में अलग हूँ, उसके बाद मैं अलग हूँ, और वैसे मेरा नाम अलग हूँ, <laughs> ठीक है। तो भाई साहब जेएमडी बोलेंगे जहां लेक्चर की स्पीड धीमी दिखेगी। स्टार्ट किया जाए भाई, चलो वैसे भी पाँच छह मिनट हो गए हैं, चलो रैप अप करते हैं। मेरे ख्याल से टोटल लेक्चर की ड्यूरेशन थ्री आवर्स की होनी चाहिए, प्लस माइनस थोड़ा बहुत देख लेना, ठीक है। थोड़ा बहुत मैं जानते हो पढ़ाते वक्त इधर उधर निकल जाता हूं। So one two three let's go. Hello बच्चों, क्या हाल चाल? बढ़िया एकदम। So I welcome all of you to the most beautiful channel competition Wallah. और अभी हम पढ़ रहे हैं अपना umeed Series का NEET Physics Crash Course, जिसका है डे नंबर फोर्थ, और आज हम पढ़ने जा रहे हैं kinetic theory of gases, which is known as KTG. But बेटा मैं KINETIC THEORY OF GASES के अंदर एक पार्ट एक्स्ट्रा पढ़ाता हूं, आइडियल गैस लॉज। तो हम लोग आइडियल गैस लॉज पढ़ेंगे, फिर केटीजी। यहां पे कई बच्चों को शिकायत होगी कि सर काइनेटिक थ्योरी में आपने कई टॉपिक छोड़ दिए। नहीं, आप थर्मोडायनेमिक्स का लेक्चर देख के आओ। मेरा पढ़ाने का तरीका यह है कि काइनेटिक थ्योरी ऑफ गैस के कुछ टॉपिक्स मैं थर्मोडायनेमिक्स में पढ़ा चुका हूं और उनका यहां पे कोई यूज नहीं होगा, टेंशन भी मत लो। बट आपको लगे कि सर डिग्री ऑफ फ्रीडम नहीं है, सीपीसीवी नहीं है, ये सब कहां है? ये सब मैं कहां पढ़ा चुका हूं? थर्मोडायनेमिक्स के अंदर। तो चिल्ला चिल्ला के स्कीम सबको बता दो। तो शुरू किया जाए आज का lecture. Yes, my name is Alakh Pandey and this is your beautiful channel Competition Wallah। सभी को पता है लेक्चर को देखना है, लेक्चर के बाद Practice Sheet को डाउनलोड करना है। Practice Sheet कहां मिलेगी आपको? Practice Sheet आपको मिलेगी फिजिक्स वाला के मोबाइल ऐप में। फिजिक्स वाला के मोबाइल ऐप में जाएंगे, बैचेस सेक्शन में जाएंगे, अपने प्रिय बैच umeed Batch पे क्लिक करेंगे, BUY NOW का ऑप्शन आएगा, बिना डरे उस पर क्लिक कर देंगे, आप जीरो फीस में एनरोल हो जाएंगे, फ्री ऑफ कॉस्ट है, टेंशन लेने की बात नहीं है। वहां से Practice Sheet जरूर से जरूर से जरूर से डाउनलोड करें। लेक्चर को देखना जितना इंपॉर्टेंट, Practice Sheet को सॉल्व करना उतना ही इंपॉर्टेंट। अगर आप टारगेट कर रहे हो कि umeed Series से पढ़ के आप मेरे से फिजिक्स पढ़ के नीट फिजिक्स के अंदर 160 प्लस 170 प्लस जाना चाहते हो तो वो पॉसिबल है, पूरा कंटेंट हम पढ़ा रहे हैं।
पॉसिबल है। हम लोग से पढ़ के या मेरे से ही पढ़ के पहले भी लोगों के नीट फिजिक्स में 160 प्लस आए हैं, 170 प्लस आए हैं। यूट्यूब के ऊपर भी देख सकते हो, कोरा के ऊपर भी देख सकते हो। और अभी मैं डेडिकेटेड एकदम नीट का ये कोर्स लेके आया हूं, फ्री है, ठीक है, कोर्स क्या ले आया हूं, मतलब पढ़ा रहा हूं। तो बच्चों आ सकते हैं 160, 170 आ सकते हैं। कंटेंट इतना ही फॉलो करना है, सिर्फ इतना ही करना है। क्या? लेक्चर और लेक्चर के बाद Practice Sheet, लेक्चर और लेक्चर के बाद Practice Sheet. इसके बाद अगर आप पास थोड़ा बहुत पैसा रुपया हो तो कोई टेस्ट सीरीज भी ज्वाइन कर लो, तो उससे प्रैक्टिस अच्छी हो जाएगी। हमारी करो, किसी की भी करो, टेस्ट सीरीज ज्वाइन करना चाहिए। शुरू करते हैं आज का लेक्चर। चलो भाई, बातें हो गई। सबसे पहले हम लोग पढ़ने जा रहे हैं आइडियल गैस लॉस। सभी को पता है गैस लॉस क्या होते हैं, जल्दी जल्दी करेंगे इसको, जेएमडी लिखते रहना इसमें। Charles law, Boyle's law, Avogadro's hypothesis, ideal gas equation, तो इसमें तो जेएमडी लिख के आगे बढ़ना है। चलो भाई, ideal gas law, Boyle's law सभी को पता है। बॉयल्स लॉ क्या होता है, बॉयल्स लॉ कब लगता है बेटा? बॉयल्स लॉ लगता है कांस्टेंट टेम्परेचर पे, सभी को पता होगा। बॉयल्स लॉ कब अप्लाई होता है? कांस्टेंट टेम्परेचर पे। कांस्टेंट टेम्परेचर, देखो एक चीज याद कर लो, बीटी और सीपी, बीटी और सीपी। बीटी होता है बेटा ब्लूटूथ और सीपी होता है कैनॉट प्लेस दिल्ली में, ठीक है। तो बीटी यानी बॉयल्स लॉ में constant temperature, BT Bluetooth, BT Bluetooth, Boyle's law में कांस्टेंट टेम्परेचर। और सीपी क्या है? Cannot place. सीपी मतलब चार्ल्स लॉ में कांस्टेंट प्रेशर। तो ये दोनों चीज दिमाग में बैठ जाएगी। बॉयल्स लॉ में क्या कांस्टेंट रहता है? बॉयल्स लॉ में टेम्परेचर कांस्टेंट। कैसे याद रखोगे? BT Bluetooth, BT. Boyle's law में कांस्टेंट टेम्परेचर। चार्ल्स लॉ में क्या कांस्टेंट होता है? Pressure, CP can not place, Charles law constant pressure. पढ़ते हैं बेटा बॉयल्स लॉ का statement. For a given mass of perfect या आइडियल गैस, ये लाइन आप लोग मिस कर जाते हैं जनरली। किसके लिए वैलिड है बेटा ये law? For a given mass of gas valid है। ये नहीं कि आप जितना चाहे मास ले लो, एक फिक्स्ड मास ऑफ गैस के लिए वैलिड है। ये नहीं कि आपने जितना चाहे मास लिया, बीच में मास बदल दिया, बढ़ा दिया, घटा दिया, नहीं चलेगा। गैस का मास फिक्स्ड होना चाहिए। For a given mass of perfect या आइडियल गैस, है ना, आइडियल गैस पे ही वैलिड है, चाहे बॉयल्स लॉ हो, चार्ल्स लॉ, जितने भी गैस लॉज हैं, कहां पे वैलिड है? आइडियल गैस लॉ पे। So for a given mass, यानी फिक्स्ड मास की बात करनी है यहाँ पे, किसकी बात करनी है? फिक्स्ड मास की। आप कहानी के अंदर मास को बदल नहीं सकते, फिक्स्ड मास की बात करनी है। For a given mass of perfect या ideal gas, pressure of gas is inversely proportional to the volume of gas provided the temperature remains constant. मतलब क्या कह रहे हैं ये? पहली कंडीशन तो बोल रहे हैं कि फॉर अ गिवन मास, कि मास आपका फिक्स्ड हो, कांस्टेंट हो, है ना, कांस्टेंट मास हो, मास चेंज ना हो। अगर आपके पास एक गैस का मास कांस्टेंट है और साथ में टेम्परेचर भी कांस्टेंट हो, टेम्परेचर भी कांस्टेंट हो, टेम्परेचर भी कांस्टेंट, तो मेरे प्यारे प्यारे खूबसूरत खूबसूरत और गंदे गंदे बच्चे बताएं, टेम्परेचर कांस्टेंट तो कौन सा प्रोसेस? टेम्परेचर कांस्टेंट तो कौन सा प्रोसेस?
टेम्परेचर कांस्टेंट तो कौन सा प्रोसेस? टेम्परेचर कांस्टेंट तो कौन सा प्रोसेस भाई? बोल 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 बोल। टेम्परेचर कांस्टेंट तो कौन सा प्रोसेस? टेम्परेचर कांस्टेंट तो कौन सा प्रोसेस? आइसोथर्मल प्रोसेस। कौन सा process? Isothermal process. Temperature constant मतलब आइसोथर्मल प्रोसेस। और मास भी क्या रखना है? कांस्टेंट। एक लड़का एडियाबैटिक लिख रहा है, अच्छी अच्छी बेटा, अगर ये कंडीशन सेटिस्फाइड होती हैं तो pressure of given mass of gas is inversely proportional to volume, है ना। यहां से प्रोपोर्शनैलिटी हटाओगे तो कांस्टेंट लगेगा। So P is equals to K by V, यहां से प्रोपोर्शनैलिटी हटाया तो कांस्टेंट लग गया, है ना, प्रोपोर्शनैलिटी है कांस्टेंट K by V। बेटा यहां से अगर आगे बढ़े तो हम लिख सकते हैं P into V is K, मतलब कांस्टेंट, यानी PV का प्रोडक्ट क्या होता है? कांस्टेंट होता है अगर टेम्परेचर कांस्टेंट। और PV का प्रोडक्ट कांस्टेंट है तो हम क्या लिख सकते हैं? P1 V1 is equals to P2 V2। सभी को पता है ये हलवा चीज है, P1 V1 is equals to P2 V2, सभी को पता थी। P1 V1 is equals to P2 V2। आगे बढ़ा जाए, JMD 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 JMD। चलो ग्राफ देखते हैं प्रेशर वर्सेस वॉल्यूम का। तो बेटा हमको BOYLE'S LAW का ग्राफ देखना है, किसका देखना है? BOYLE'S LAW का। BOYLE'S LAW के लिए ग्राफ देख रहे हैं हम लोग, P वर्सेस V। तो बेटा हमको पता है क्या होता है, pressure is inversely proportional to volume. तो बेटा इनवर्सली प्रोपोर्शनल ग्राफ कैसा बनता है सभी को पता है, रेक्टेंगुलर हाइपरबोला। क्या नाम है, रेक्टेंगुलर हाइपरबोला, है ना, बुल्ला, मेरा नाम है बुल्ला, <laughs> रखता हूं मैं खुला, तो रेक्टेंगुलर हाइपरबोला, ठीक है। जिसने ये बात ना बोला <laughs> उसने आइसोथर्मल प्रोसेस को गलत तोला। चलो शायरी तो बाद में होती है ना, लास्ट में। So pressure is inversely proportional to volume, rectangular hyperbola. जल्दी जल्दी भागते हैं, सब आसान चीजें हैं। ऐसा बन गया बेटा, ठीक है। मान लो ये हमने ग्राफ बनाया एट टेम्परेचर टी, मान लेते हैं। बेटा इस ग्राफ की स्लोप क्या होती है सभी को पता होगी। इस ग्राफ की स्लोप क्या होती है, स्लोप क्या होती है dy by D x. यहाँ वाई पे क्या है, प्रेशर, यानी डीपी बटे डीवी। बेटा ये स्लोप क्या होती है, मैं आइसोथर्मल प्रोसेस में आपको बता चुका हूं। ये स्लोप होती है माइनस पी वाई वी। इसकी स्लोप कांस्टेंट नहीं होती है, प्रेशर और वॉल्यूम की वैल्यू पे डिपेंड करती है। स्लोप लगातार देखो चेंज हो रही है, स्लोप कांस्टेंट का है, है ना, पहले स्लोप बहुत ज्यादा है, फिर देखो स्लोप कम होती जा रही है, है ना। तो स्लोप बेटा क्या होती है, वेरिएबल होती है। और स्लोप की वैल्यू कितनी है, dy by D x या डीपी बाई डीवी की वैल्यू क्या है, माइनस पी बाई वी है। बेटा मान लो ये मैंने टेम्परेचर T1 में बनाया और यही ग्राफ मान लो मैंने ऐसे बना दिया और ये टेम्परेचर T2 है, तो मेरे को बताओ बेटा क्या है, T1 greater than T2 की T2 greater than T1? बताएं बताएं बेटा, विच इज करेक्ट, जल्दी से सभी लोग, T1 greater than T2 या T2 greater than T1, जल्दी से बेटा, ये सब हलवा चीजें हैं, करके जल्दी जल्दी आगे बढ़ेंगे। T1 greater than T2 की T2 greater than T1, जल्दी से। मैथ सचिन सर से पढ़वाओ, अरे मैथ्स पढ़ा रहा हूं मैं, आ गए पंचायत करने दरी बिछा के पालथी मार के।
तुम आ जाओ, तुमको मैं हायर कर लेता हूँ पीडब्ल्यू में, मैनेजमेंट में आ जाओ हमारे, किससे क्या पढ़वाना है, तुम तुम्ही को ढूंढा था, तुम आओ, तुमको मैंने कहाँ कहाँ ढूंढा। हाँ, B T two greater than T one. तो इस तरह के जो सलाहकार हैं, राज्य सलाहकार, वो भाई पीडब्ल्यू में आए, हमारा सिस्टम मैनेज करें, ठीक है, कौन सी क्लास कहाँ होनी चाहिए बताएं आके, तो काफी हेल्प होगी। T two greater than T one है ना, टेम्परेचर बढ़ाएंगे तो ग्राफ ऊपर चला जाएगा। स्लोप क्या होती है, dP by dV minus P by V होती है। चलो आगे बढ़ते हैं। नेक्स्ट, नेक्स्ट है बेटा प्रेशर वर्सेस टेम्परेचर और वॉल्यूम वर्सेस टेम्परेचर का ग्राफ BOYLE'S LAW के लिए। तो बेटा BOYLE'S LAW में क्या होता है, BOYLE'S LAW में टेम्परेचर कांस्टेंट होता है, टेम्परेचर कांस्टेंट होता है, टेम्परेचर कांस्टेंट। तो बेटा प्रेशर वर्सेस टेम्परेचर का ग्राफ बनाओगे तो क्या होगा, टेम्परेचर तो कांस्टेंट है तो प्रेशर बढ़ता जाएगा, टेम्परेचर कांस्टेंट रह जाएगा, प्रेशर बढ़ता जाएगा, टेम्परेचर कांस्टेंट रह, आए छी छी मास्टर, सीधी लाइन तो खींच, हाँ, प्रेशर बढ़ता जाएगा, टेम्परेचर कांस्टेंट। देखो टेम्परेचर जो था टेम्परेचर वही है, टेम्परेचर बढ़ नहीं रहा और प्रेशर लगातार बढ़ रहा है। बेटा प्रेशर बढ़ेगा तो वॉल्यूम घटेगा, तो यहाँ पे ग्राफ यूं बन जाएगा, यूं वॉल्यूम घटेगा बट टेम्परेचर क्या रह जाएगा, कांस्टेंट। सो प्रेशर बढ़ाने पे वॉल्यूम घटता है but temperature remains constant, right. Pressure बढ़ाने पे वॉल्यूम घटता है बट टेम्परेचर रिमेन्स कांस्टेंट। तो टेम्परेचर जितना था उतना ही वॉल्यूम कम हो गया, टेम्परेचर रिमेन्स कांस्टेंट। सभी को क्लियर हो गए तीनों ग्राफ? आगे बढ़ा जाए, थोड़ी सी तिरछी लाइन है, इसको सीधा कर लेते हैं, ठीक है। चलो भाई आगे बढ़ते हैं, ठीक है, चलो आगे बढ़ते हैं बेटा। Real gas and ideal gas, बेटा रियल गैस और आइडियल गैस में क्या फर्क होता है? रियल गैस आइडियल गैस में वही फर्क होता है जो तुम में होता है, what your parents think you are and what you actually are, यही डिफरेंस है रियल गैस और आइडियल गैस, है ना। पेरेंट्स को लगता है कि भाई तुम BOYLE'S LAW फॉलो करते हो, तुम चार्ल्स लॉ फॉलो करते हो, तुम गैस इक्वेशन फॉलो करते हो, तुम स्कूल में जाते हो अपना टिफिन खुद खाते हो, तुम रास्ते भर कोई बदमाशी नहीं करते हो, है ना, तुम स्कूल में जाके बैठते हो, दूसरों के टिफिन से सामान नहीं चुराते हो, दूसरों के बैग से सामान नहीं चुरा चुराते हो क्या, हम्म, पता नहीं, तो ये सब काम है ना। और तुम तो सारी हरकतें कर रहे हो, तो तुम हो रियल गैस और पेरेंट्स को लगते हो तुम क्या, आइडियल गैस, ठीक है। पेरेंट्स को लगता है तुम आइडियल गैस हो, बच्चा फोन पे है पढ़ रहा होगा, बच्चा फोन पे क्या कर रहा है, है? इंस्टाग्राम पे जाके वो तो बबीता की फोटो देख रहा था, है? बबीता की फोटो मत देखना। तो बेटा यही डिफरेंस है। आइडियल गैस जो सारी इक्वेशंस को फॉलो करे, आइडियल गैस बेटा कैसा कॉन्सेप्ट है, इमेजिनरी कॉन्सेप्ट है, ठीक है, ये इमेजिनरी कॉन्सेप्ट है, which follows all law, which follows all gas laws. ये सब केमिस्ट्री में पढ़ना होता है, मैं इसको बेसिक पढ़ा रहा हूं एकदम, ठीक है। अब ये मत कहना कि पूरा रियल गैस बताओ, हल्का फुल्का बता रहा हूं मैं, which follows all gas laws. But real gas क्या होती है, थोड़ा बहुत फॉलो कर पाती है, थोड़ा नहीं कर पाती, रियलिटी होती है। तो हम प्रेशर वर्सेस वॉल्यूम का ग्राफ बना रहे हैं एट कांस्टेंट टेम्परेचर। हम बोल रहे हैं टेम्परेचर क्या है, कांस्टेंट है, टेम्परेचर क्या है, कांस्टेंट है, और कांस्टेंट टेम्परेचर के लिए प्रेशर वॉल्यूम का ग्राफ बनाएंगे रियल गैस और आइडियल गैस का। टेम्परेचर क्या है, कांस्टेंट है। तो हम ग्राफ बनाते हैं P वर्सेस V का। तो हमने ये ग्राफ बनाया, ये ग्राफ है बेटा आइडियल गैस का। किसका ग्राफ है? आइडियल गैस। पीले रंग से बनाएंगे आइडियल गैस का ग्राफ, पीले रंग से बनाया आइडियल गैस का ग्राफ, ठीक है। अब रियल गैस का देखो ग्राफ कैसा होगा। रियल गैस क्या होगा? रियल गैस का ग्राफ वो एक्चुअली इसको फॉलो नहीं करेगा, इस कर्व पे एक्चुअली रियल गैस लाई नहीं करेगा, मतलब वो एक्चुअली BOYLE'S LAW को कंप्लीटली फॉलो नहीं। तो रियल गैस का ग्राफ कुछ यूं बनेगा, ए, देखना ये, ये किसका ग्राफ है? ये रियल गैस का ग्राफ है, डॉट डॉट डॉट, ये बन गया रियल गैस। तो रियल गैस और आइडियल गैस देखो सेम कर्व पे नहीं आए। क्यों नहीं आए? क्योंकि रियल गैस पूरी तरह से लॉस को फॉलो नहीं करती। रियल मतलब प्रैक्टिकली बेटा, आइडियल तो जो हमने सोचा इमेजिनरी कि ऐसा होता होगा ऐसा होता होगा, जैसे पेरेंट्स को लगता है। जैसे जब तुम बोलते हो कि पापा स्कूल में एनुअल फंक्शन है, टीचर ने पाँच सौ रुपये मांगे हैं, देना कंपलसरी है, जो नहीं देगा उसको स्कूल से निकाल दिया जाएगा, जो नहीं देगा उसे ड्रैकुला से कटवा दिया जाएगा, पापा मुंडी उड़ा दिए जाएगी, पापा हमारे बोर्ड के पेपर देने से, ये भी तो बोलते हो, पापा बोर्ड का एडमिट कार्ड रोक दिया जाएगा, ऐसे बोलते हो ना, है ना? होता ऐसा कुछ है नहीं, <laughs> कार्ड देते हो घर वालों का भी, है ना, यही करते हो, मत करो, ठीक है। तो ये रियल गैस हो गया पीला वाला, और ये डॉट डॉट वाला क्या हो गया? आइडियल गैस हो गया। तो सॉरी, पीला वाला हो गया आइडियल गैस और डॉट डॉट वाला रियल गैस। तो रियल गैस आइडियल गैस से थोड़ा दूर दिख रहा है बेटा। मान लेते हैं कि ये पहला वाला ग्राफ बनाया हमने टेम्परेचर T1 पे, मान लेते हैं पहला वाला ग्राफ हमने खींचा है टेम्परेचर T1 पे। एक ग्राफ बनाते हैं थोड़ा हायर टेम्परेचर T2 पे, तो मैंने हायर टेम्परेचर T2 पे ग्राफ बनाया। ये हायर टेम्परेचर बेटा मैंने क्या देखा कि रियल गैस आइडियल गैस के एकदम पास आ गई, दोनों एकदम क्लोज हो गए। अब बताओ T2 higher है, सबको समझ में आ रहा है, सबको ये तो समझ में आ रहा है कि T2 क्या है, हायर देन T1, सबको ये दिख रहा है T2 is greater than T1, सभी को फील हो रही होगी ये बात कि T2 is greater than T1, सभी को दिख रहा है, ज्यादा टेढ़ा तो नहीं बन गया, ठीक है, T2 is greater than T1। अब बताओ कि रियल गैस कब आइडियल गैस के पास आती है? रियल गैस आइडियल गैस के पास आती है या real gas behaves as ideal gas, है ना? Real gas, real gas behaves, behaves as ideal gas, real gas behaves as ideal gas. ऐसा कब हो रहा है बेटा? लो टेम्परेचर पे कि हाई टेम्परेचर पे? लो टेम्परेचर पे कि हाई टेम्परेचर पे? पढ़ लो, क्या पता यहीं से एक सवाल आ जाए, केमिस्ट्री का सवाल। Real gas behaves as ideal gas कब बेटा? हाई टेम्परेचर की लो टेम्परेचर? High temperature. देखो high temperature low pressure, high temperature low pressure पे, और real gas behaves as ideal gas. तो बेटा यहां पे लिख दोगे हाई टेम्परेचर। तो जब आप टेम्परेचर बढ़ाते हो, जब आप टेम्परेचर बढ़ाते हो तो उस टाइम पे क्या होता है, a real gas behaves as ideal gas. सभी को क्लियर है? हाई टेम्परेचर लो प्रेशर है ना, अगर आपको पूछना है कि ये कब होता है तो बेटा इसका आंसर है एच टी एल पी। इसका आंसर है H T L P, high temperature low pressure. High temperature plus यहां पे लिख दे रहा हूं, दिख नहीं रहा है, low pressure, high temperature low pressure, H T L P. बेटा एच टी एल पी वो कंडीशन है जब real gas behaves as ideal gas. Clear है? क्या लिख रहा है? एच जी एच जी कुछ भी लिख दोगे, एच टी एल पी, ठीक है, H T M L code नहीं, H T L P, high temperature low pressure पे real gas behaves as ideal gas. आगे बढ़ते हैं बच्चों, क्लियर है? अगर आपसे पूछता है कि इन दोनों में से कौन सा टेम्परेचर ज्यादा है तो बता लेंगे टेम्परेचर ज्यादा है। रियल गैस कब आइडियल गैस के क्लोज पहुंचती है? At high temperature and low pressure. सीधा चार ऑप्शन ऐसे भी आ सकते हैं कि real gas behaves as ideal gas at, पहला ऑप्शन दे दिया हाई टेम्परेचर हाई प्रेशर, दूसरा option low temperature low pressure, high temperature high pressure, high temperature low pressure. Clear? इस तरह के ऑप्शन बन सकते हैं, चार option, high temperature low pressure. आगे बढ़ते हैं बच्चों, नेक्स्ट बेटा क्वेश्चन आ गया अपने पास, AFMC 1994, KCET 1999, Boyle's law holds for an ideal gas. चलो बच्चा पार्टी इसको जल्दी से करके बताओ। बच्चा पार्टी जैसे पार्टी हो जाएगी, चलो पार्टी तो है ही वैसे, तुम लोग हो तो तुम लोग देखो हो तो नेता सब। चलो चलो सभी लोग जवाब दें। जेएमडी, जेएमडी तो आंसर तो बता भाई, जेएमडी से क्या होता है बताओ। B B B B B B B, isothermal changes. Clear है सभी को? बॉयल्स लॉ कब होल्ड होता है? कांस्टेंट टेम्परेचर, सभी को पता था। आगे बढ़ते हैं, नेक्स्ट सीपीएमटी 1978, देखो मोहनजोदारो की खुदाई से खोद के निकाला। For Boyle's law to hold the gas should be, बताएं बॉयल्स लॉ कब होल्ड करता है? रियल गैस पे लगता है कि आइडियल गैस पे लगता है? जितने भी गैस लॉज हैं सब आइडियल गैस पे लगते हैं, तो आइडियल गैस ढूंढना होगा। परफेक्ट मतलब ideal gas, and of constant mass and temperature, real नहीं, रियल पे तो लगता ही नहीं है। Perfect and constant temperature, variable mass नहीं, वेरिएबल मास नहीं होना चाहिए। Real and at constant temperature but variable mass, ये भी गलत है, रियल की वजह से भी गलत है, वेरिएबल मास पहला वाला सही है। Perfect and of constant temperature and pressure, अब काहे बी बता रहे हो उसमें? रियल गैस पे कहां होल्ड करेगा? ओ ले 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 ले, रियल गैस पे कहां होल्ड करेगा? ए होगा ऑप्शन। का खा के आए हो आज? दाल चावल दिन में नींद आ रही है। एक कह रहा है लेकिन pressure directly proportional to temperature to HTLP कैसे होगा? केमिस्ट्री, ये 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 दुविधा केमिस्ट्री सॉल्व करेगी। ये जितना मैं गैस लॉस पढ़ाऊंगा इसमें आप ज्यादा कहानी मत पूछना, क्योंकि हम लोग ऊपर ऊपर से पढ़ रहे हैं। अपन का टॉपिक केटीजी, अपने को पहुंचना है काइनेटिक थ्योरी ऑफ गैस पे। ये जितने सवाल आ सकते हैं वो मैं बता रहा हूँ, बाकी ये पूरा रियल गैस आइडियल गैस पूरा केमिस्ट्री में चलता है, ठीक है।
Clear? At constant temperature, JMD. Next Charles law. तो बेटा आप चार्ल्स आ गए हैं यहाँ पे, ठीक है, चार्ल्स लॉ, BOYLE'S LAW था, अब चार्ल्स लॉ। आदित्य नारायण एक बार ये पढ़ो, आदित्य नारायण बेटा ऐसा कुछ डिस्कवर करो, लिखूं मैं नारायण्स लॉ, है ना, हमेशा सजेशन कमेंट के अंदर कुछ ऐसा करो कि मैं पढ़ा रहा हूं नारायण्स लॉ, है ना। तो बेटा चार्ल्स लॉ कब लगता है? कांस्टेंट प्रेशर पे, कांस्टेंट प्रेशर। मजा आता आदित्य लॉ लिखा होता है यहाँ पे, कितना खुश होता मैं, पर नहीं, आदित्य को तो यहाँ पे सजेशन देना है, ठीक है। आपको पता है कि नीट पोस्टपोन, और क्या हमको नहीं पता होगा, बात होती है हमारी मोदी जी से रोज। अभी क्लास खत्म करेंगे, डिनर है हमारा साथ में, हम लोग साथ में बैठते हैं, क्या बात करो। चार्ल्स लॉ तो बेटा कांस्टेंट प्रेशर पे वैलिड होता है, ठीक है। मैंने बताई दी आपको क्या, BTCP, Bluetooth can not place. Charles law कब? कांस्टेंट प्रेशर। आओ पढ़ते हैं क्या कहानी है। For a given mass of perfect gas, बेटा ये भी कब लगेगा? For a given mass of perfect gas, volume of gas is directly proportional to the absolute temperature. बेटा volume directly proportional to temperature मत बोलना, volume directly proportional to absolute temperature. Absolute मतलब टेम्परेचर इन केल्विन, है ना, एब्सोल्यूट टेम्परेचर मतलब in kelvin, provided the pressure remains constant. तो बेटा ये क्या कह रहे हैं कि for given mass of gas, ये हमसे कह रहे हैं कि for given mass of gas, mass of gas fixed है, है ना, कांस्टेंट मास के लिए, for given mass of gas, constant mass के लिए बोल रहे हैं हमसे क्या, अगर प्रेशर रिमेन्स कांस्टेंट हो, यानी प्रेशर कांस्टेंट रहे। बेटा इसके आगे कहानी आप खुद सोच सकते हो, जरा आइडियल गैस इक्वेशन लिखो, P V is equals to N R T, यहीं से सोचो अपने आप आंसर मिल जाएगा। बेटा अगर प्रेशर कांस्टेंट हो गया, ये कांस्टेंट हो गया, बेटा नंबर ऑफ मोल्स तो कांस्टेंट हो गए, क्यों? क्योंकि आपने गिवन मास ऑफ गैस की बात की, इसलिए एन भी कांस्टेंट है। जरा समझो, है ना सर, कैसे पता लगाएँ कि प्रेशर कांस्टेंट होगा तो क्या होगा, ये इक्वेशन लिख लो, PV is equals to N R T. बेटा प्रेशर कांस्टेंट है लिखा है, मास ऑफ गैस कांस्टेंट है, बेटा मास कांस्टेंट है तो नंबर ऑफ मोल्स भी कांस्टेंट होंगे, है ना। नंबर ऑफ मोल्स क्या होते हैं, mass upon molar mass, molar mass तो कांस्टेंट रहेगा। बेटा आर तो यूनिवर्सल कांस्टेंट है, तो यहाँ से देखो क्या दिख रहा है, volume is directly proportional to temperature in kelvin. तो बेटा अगर ऐसा होता है so volume is directly proportional to temperature in kelvin. तो बेटा इसके आगे हम लोग क्या लिख सकते हैं, V is equals to K into T लिख सकते हैं, है ना, V is equals to K into T। इसका मतलब क्या हुआ, volume upon temperature in kelvin is constant.
Volume upon temperature in Kelvin is constant. तो बेटा अपन क्या बोल सकते हैं, अपन बोल सकते हैं V1 बटे T1 is equals to V2 बटे T2। सभी को पता था ये हलवा चीज, V1 बटे T1 is equals to V2 बटे T2। JMD JMD सबने बोल दिया। आगे बढ़ा जाए। हाँ, प्रोसेस कौन सा, एक बच्चा बता रहा है इस प्रोसेस को क्या बोलते हैं, आइसोबारिक, आइसोबारिक प्रोसेस है ना, प्रेशर कांस्टेंट तो आइसोबारिक प्रोसेस। बहुत सही, बहुत बढ़िया, शाबाश। आगे बढ़ा जाए, चलो नेक्स्ट ग्राफ्स आ गया बेटा, वॉल्यूम वर्सेस टेम्परेचर का graph for Charles law, for Charles law. बेटा चार्ल्स लॉ है तो क्या कांस्टेंट है, प्रेशर कांस्टेंट है, और प्रेशर कांस्टेंट है तो वॉल्यूम क्या है, डायरेक्टली प्रोपोर्शनल टू टेम्परेचर। तो बेटा ग्राफ कुछ यूं बनेगा सीधा, ये volume is directly proportional to temperature, सीधा सीधा volume is directly proportional to temperature. बेटा इस ग्राफ की स्लोप क्या होगी, कौन बताएगा, कौन बताएगा, अरे रे रे राजा बेटा कौन बताएगा, स्लोप क्या होगी बेटा इसकी, dy by D x यानी dv by dt। बताओ कौन बताएगा स्लोप क्या होगी, dy by D x यानी dv by dt, slope क्या होगी, स्लोप क्या होगी, dv by dt, slope क्या होगी, dv by dt, slope 45 degree. गलत बात है, गलत बात है। आज चार्ल्स यहां होता तुम्हारी इस बात से कितना नाराज होता, चार्ल्स इन बच्चों को माफ करना। dv by dt 1, काहे 1 रे, जो ग्राफ स्ट्रेट लाइन बन जाए उसकी स्लोप 1 कर देंगे, काहे? अरे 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 कितना गधा है भाई, कैसे बच्चे हैं बेटा। अगर ग्राफ ये बना है तो भी स्लोप कहोगे 45, ये भी 45, ये भी 45, ये भी तुम बोलोगे स्लोप 1, सब 45 डिग्री, सब डायरेक्टली प्रोपोर्शनल के ग्राफ हैं, ये सब डायरेक्टली प्रोपोर्शनल के ग्राफ हैं। अरे भैया हम्म स्लोप क्या होगी, टानो क्या होती है, आओ देखते हैं स्लोप क्या होगी। टानो बोल रहा है बेटा, स्लोप क्या होगी आओ देखते हैं। अपन ये लिखते हैं PV is equals to nRT, PV is equals to nRT। दोनों तरफ पार्शियल डिफरेंशिएशन का खेल खेलते हैं। किसका, पार्शियल डिफरेंशिएशन। प्रेशर तो कांस्टेंट है, डिफरेंशिएट होगा नहीं। वॉल्यूम डिफरेंशिएट हुआ dV, N constant R constant, temperature differentiate हुआ dt। बेटा इसको इधर ले आओ, dV by dt is equals to N R बटे पी। तो इसकी स्लोप क्या होगी बेटा, स्लोप होगी एन आर बटे पी, ये होगी स्लोप एन आर बटे पी, है ना। PV is equals to nRT लिखा, और PV is equals to nRT लिख के डिफरेंशिएट कर दो। तो प्रेशर तो कांस्टेंट अलग चला गया, वॉल्यूम का differentiation dV, N constant R constant, temperature का डिफरेंशिएशन dt, तो dV by dt nR by P। Clear सभी को? nR by P। तो बेटा इसकी जो स्लोप है, इसकी जो स्लोप है, स्लोप जो इसका टेन थीटा है, टेन थीटा बेटा वो क्या आ रहा है, एन आर बाई पी, यानी स्लोप इनवर्सली प्रोपोर्शनल है प्रेशर के। देखो एन तो कांस्टेंट, आर तो कांस्टेंट, तो स्लोप इनवर्सली प्रोपोर्शनल है प्रेशर के। एन तो constant, slope inversely proportional to pressure. जैसे मिसाल के तौर पे मैं आपसे यहां पे एक सवाल पूछूं, सभी बच्चे सही जवाब देंगे, वॉल्यूम और टेम्परेचर, ठीक है, जितने अच्छे बच्चे होंगे सही जवाब देंगे, ठीक है, गुड बॉयज। मान लो दो मैंने एक्स और वाई, ये मैंने दो गैसेस का मैंने ग्राफ बनाया। बताएं बेटा किसका प्रेशर ज्यादा है, एक्स का कि वाई का? मैंने दो गैसेस का ग्राफ बनाया, वॉल्यूम वर्सेस टेम्परेचर। आप मुझे बताएं किसका प्रेशर ज्यादा है, pressure of X greater than pressure of Y या pressure of Y greater than pressure of X? बताएं। ए और बी कर लेते हैं अपन, ऑप्शन ए ऑप्शन बी। चलो option A pressure of X is greater than pressure of Y, option B pressure of Y greater than pressure of X. बताएं बच्चों, ए और बी, सभी ने बोला वाई का, सभी को समझ में आ गया स्लोप से। अरे मेरे खूबसूरत बच्चे, वाह बेटा डन है बेटा, इस बार तुम्हारी सीट डन है, बुक है एकदम। अभी आज मोदी जी से बात होगी, आज डन कर देते हैं। So pressure of Y is greater than pressure of X, एकदम सही है, ठीक है, एकदम सही है, y ग्रेटर देन x, क्योंकि स्लोप इनवर्सली प्रोपोर्शनल है, y की स्लोप कम है तो उसका प्रेशर ज्यादा होगा। आगे बढ़ते हैं बच्चों, real gas and ideal gas. अब हम रियल गैस और आइडियल गैस का ग्राफ बनाएंगे, किसके लिए? कांस्टेंट प्रेशर पे, at constant pressure, at constant pressure. तो बेटा कांस्टेंट प्रेशर पे वॉल्यूम वर्सेस टेम्परेचर का ग्राफ तो यूं बनना चाहिए, है ना। एट कांस्टेंट प्रेशर हमें ये तो पता है V is directly proportional to T, मैंने ग्राफ बना लिया। बेटा पीले रंग की रेखा से मैं दिखाऊंगा आइडियल गैस, पीले रंग की रेखा से मैंने दिखाया आइडियल गैस। अब, अब संकल्प बेच, एक बच्चा कह रहा है संकल्प बेच, बा बा में एक ही मात्रा और चा, संकल्प बेच। अब बेटा बेच नहीं है, बैच है। मेरठ से हो क्या? मेरे मेरठ की फ्रेंड थे, वो भी ऐसी बोलती थी, ठीक है। संकल्प बेच नहीं बेटा, बैच होता है, ठीक है ना, हो गया। अब बताओ बेटा, है ना, पीले रंग से आइडियल गैस, अब मेरे को रियल गैस बनानी है। अब रियल गैस देखो यहां कैसे बनती है, यूं।
ऐसे स्टार्टिंग में क्या है कि टेम्परेचर लो है, जब टेम्परेचर लो है तो रियल गैस आइडियल गैस दूर दूर है। देखो धीमे धीमे टेम्परेचर बढ़ रहा है, जैसे जैसे टेम्परेचर बढ़ेगा रियल गैस आइडियल गैस के पास पहुंचने लगेगी। ये जैसे जैसे टेम्परेचर बढ़ रहा है वैसे वैसे रियल गैस आइडियल गैस के पास पहुंचने लगेगी। क्या रियल गैस फॉलो कर रही है चार्ल्स लॉ? नहीं। बॉयल्स लॉ? नहीं। देखो शुरू में काफी डिस्टेंस है, फिर क्या हुआ, जैसे जैसे टेम्परेचर बढ़ रहा है real gas is tending to ideal gas. Clear है सभी को? सभी को क्लियर है? Real gas tends to ideal gas. हाँ बेटा जी, कब होता है, कब होता है? हाई टेम्परेचर पे। तो कुछ गैस लॉ भी पढ़ लिए, कुछ रियल गैस आइडियल गैस की कहानी भी पढ़ ली, और प्लस साथ में एक चीज और बताई है मैंने, कब होता है? लो प्रेशर पे। ठीक है, आगे बढ़ते हैं बेटा। यस यस, क्लियर है सभी को? यस, जे एम डी। चलो नेक्स्ट सवाल आ गया बेटा जी। सवाल क्या है? 2013 का है। तो 2013 के पेपर में ये सवाल आया था। चलो देखते हैं नन्हे मुन्ने बच्चे कर पाएंगे कि नहीं। In the given volume versus temperature diagram, what is the relation between pressure P1 and P2? बताएं बच्चों जल्दी से, सभी लोग जल्दी से कमेंट करें। A B C D, A B C D, comment करें। ए बी सी डी किसका प्रेशर ज्यादा है? ए बी सी डी। बेटा हमें पता है इस ग्राफ की स्लोप, इस ग्राफ की स्लोप क्या होगी? एन आर बाई पी, यानी स्लोप इनवर्सली प्रोपोर्शनल है प्रेशर के। बेटा ये वाली स्लोप ज्यादा दिख रही है आपको, theta two greater than theta one, यानी स्लोप सेकंड की बड़ी है स्लोप फर्स्ट से। जिसकी स्लोप बेटा ज्यादा होगी उसका प्रेशर कम होगा। So P two will be less than P one, P two will be less than P one. Option C सभी का आया? P two will be less than P one, नहीं आया किसी का? मोहिनी कह रही है सर मेरा नाम ले लो प्लीज। मोहिनी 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 मोहिनी, खुश बेटा? चलो अकाउंट नंबर में पैसे डलवा देना। बताओ कहाँ गए बच्चे, गायब हो गए सब, पंचायत करने चले गए क्या तुम लोग फिर से कहीं? अरे अरे कहीं वीडियो तो नहीं आ गया कोई पंचायत वाला? अरे आया कि नहीं आया? अच्छा मोहिनी के नाम से ऐसे ले सकते हैं, मोहिनी मोहिनी मोहिनी, कहिए क्या सुनेंगे आप? टिंग डोंग डिंग टिंग डोंग डिंग डोंग डिंग डोंग टिंग आ गया सभी को, सही क्लियर है सभी को कि भैया इसमें स्लोप क्या होती है, NR by P, slope is inversely proportional to pressure होती है। तो भैया देखो थीटा टू की स्लोप ज्यादा है थीटा वन से, यानी slope two is greater than slope one, यानी क्या होगा, प्रेशर उल्टा हो जाएगा, P two less than P one. सभी को क्लियर है? अरे एक दो तीन चार पाँच छह सात आठ नौ दस ग्यारह, M P P T nineteen ninety nine. चलो भैया, four moles of an ideal gas is at zero degree Celsius at constant pressure, बेटा at constant pressure, at constant pressure it is heated to double its volume, then its final temperature will be, it is heated to double its volume. तो अपने पास क्या है, चार मोल ऑफ आइडियल गैस है अपने पास, चार मोल ऑफ आइडियल गैस है, कितने टेम्परेचर पे, जीरो डिग्री सेल्सियस पे। बेटा केल्विन में कितना हो गया, दो सौ तिहत्तर केल्विन पे। फिर क्या बोला, at constant pressure it is heated, तो बेटा प्रेशर को कांस्टेंट रख के इसको हीट किया मैंने, बेटा हीट करेंगे गैस एक्सपैंड करेगी, है ना। At constant pressure it is heated, बेटा हीट करो गैस एक्सपैंड की। It is heated to double its volume, मान लेते हैं यहां वॉल्यूम V है तो यहां वॉल्यूम टू वी हो गया। नंबर ऑफ मोल्स तो सेम रहेंगे, हीट करने से नंबर ऑफ मोल्स हम नहीं मान रहे कि चेंज हुए, वॉल्यूम बढ़ गया V से two V। Then its final temperature will be, तो बेटा इनिशियल टेम्परेचर T1 इसका ये है, फाइनल टेम्परेचर T2 पूछ रहा है क्या होगा। प्रेशर कांस्टेंट है तो बेटा क्या बोल सकते हैं, if pressure is constant volume is directly proportional to temperature, तो अपन लिख सकते हैं V1 by V2 is equals to T1 by T2। खत्म करते हैं बेटा, V1 कितना है V, T1 कितना है 273, सॉरी V1 by V2, हाँ वैसे भी कर सकते हो, V1 by T1 is equals to V2 by T2, जैसे चाहो, V1 by T1 is equals to V2 by T2, हाँ चार्ल्स लॉ लगा के, मैंने कहा वॉल्यूम डायरेक्टली प्रोपोर्शनल टेम्परेचर, चलो वैसे ही कर लो चार्ल्स लॉ लगा के, खुशी मिलती है ना केमिस्ट्री पढ़ के। चलो V1 by T1 is equals to Charles law, चलो चार्ल्स लॉ लगा के कर लेते हैं, खुशी मिलेगी आपको। V1 by T1 is equals to V2 by T2, तो बेटा V1 है V, T1 है 273 और V2 है 2V और T2 मुझे नहीं पता। बेटा V से V मर गया, यहां से T2 की वैल्यू कितनी आ गई, T2 हो गया 2 टाइम्स ऑफ 273, तो बेटा हो जाएगा 546 केल्विन। तो बेटा 546 केल्विन, 546 नहीं बेटा डिग्री सेल्सियस में है, तो इसको केल्विन में चेंज करेंगे तो बेटा अपने पास जो फाइनल आंसर है वो 546 केल्विन है, यहाँ आंसर डिग्री सेल्सियस में है, इसमें से 273 माइनस कर देंगे तो बेटा कितना हो जाएगा, सेम आ जाएगा 273 डिग्री सेल्सियस, ऑप्शन बी सभी का आ गया बच्चा, बहुत बढ़िया, आगे बढ़ा जाए।
चलो आगे बढ़ते हैं। Next, if temperature is in degree Celsius, अब बताओ अगर टेम्परेचर डिग्री सेल्सियस में है तो क्या होगा? If temperature is in degree Celsius तब क्या होगा? अगर टेम्परेचर केल्विन में ना हो तो क्या हम लिख सकते हैं V is directly proportional to T in degree Celsius, yes और नो? कमेंट करके, जी हाँ जी हाँ कमेंट करके बताएं, जी हाँ भाइयों और बहनों कमेंट करके। का अब हम लिख सकते हैं we one by, अब क्या ऐसा लिख सकते हैं? एक बच्चा कह रहा है इस सर को लाओ, इस सर को लाओ, इस सर को लाओ। मैं क्या तुमको वो दिख रहा हूं <laughs> जो सरों को लेके आता हूं, इनको लाओ उनको लाओ। ठीक है भैया, आओ तो welcome और जाओ तो भीड़ कम। ठीक है चलो, नहीं लिख सकते, ठीक है ना बेटा, ऐसे डायरेक्टली नहीं लिख सकते। वैसे सही था वो, गलत नहीं था, होता है डायरेक्टली प्रोपोर्शनल, ऐसा नहीं नहीं होता, होता है, बट एक्चुअल इक्वेशन क्या होती है देखो लिखते हैं। If temperature is in degree Celsius, for each degree, for each degree, for each degree, for each degree rise in temperature in degree Celsius, in Celsius, for each degree rise in temperature in Celsius, the volume of gas, the volume of given mass of gas increases by 1 by 273 of its volume at 0 degree Celsius, है ना, कब? At constant pressure. For each degree rise in temperature in Celsius, the volume of given mass of gas increases by 1 by 273 of its volume at 0 degree Celsius. कुछ समझ में आया? कुछ समझ में आया? कुछ समझ में नहीं आया सर, ये क्या लिखा है? For each degree rise in temperature in Celsius, the volume of given mass of gas, for each degree rise in temperature in Celsius, the volume of given mass of gas increases by 1272. क्या है सर ये? ये क्या है? कुछ समझ में नहीं आया सर, कुछ समझ में नहीं, क्या लिखा है? देखो आराम से, आराम से इसको छोड़ो, आओ आराम से समझो।
ऐसा नहीं लेट जाएंगे, आराम से मतलब आसानी से समझते हैं। अब देखो इसको कैसे लिखेंगे बच्चा, बेटा इसको ऐसे लिखेंगे V at T degree Celsius is equals to V naught which is volume at 0 degree Celsius plus V naught into T बटे 273। V at T degree Celsius is equals to V naught plus V naught into T by 273। जरा आराम से समझो, T की वैल्यू 1 पुट करते हैं, T की वैल्यू 1, पहले 0 पुट करते हैं, T की value 0। So V at 0 degree Celsius is actually V naught. V at 0 degree Celsius is actually V naught, है ना। 0 डिग्री सेल्सियस पे जो गैस का वॉल्यूम है उसको मैंने V naught बोला। V at 1 degree Celsius, तो बेटा 1 डिग्री पे क्या होगा? For each degree Celsius rise in temperature the volume of given mass of gas increases by 1 by 273 of its volume at 0 degree. 0 degree पे कितना है? V naught है। अब एक डिग्री बढ़ाया तो कितना बढ़ेगा? एक डिग्री बढ़ाया तो V naught plus V naught into 1 by 273। 0 degree पे कितना है? V naught है। एक डिग्री बढ़ाया तो कितना बढ़ेगा? 1 by 273 of its volume at 0 degree Celsius. For each degree rise in temperature in Celsius, the volume of given mass of gas increases by 1 by 273 of its volume at 0. तो 0 पे कितना है? V naught. 1 पे कितना हो जाएगा? V naught plus V naught into 1 by 273. अब ऐसे बेटा 2 पे अगर देखें तो हम volume at 2 degree Celsius, V naught plus V naught into 2 by 273. Clear? मैं बोलूं 3 डिग्री सेल्सियस पे क्या वॉल्यूम होगा? V naught plus V naught into 3 by 273. हर एक डिग्री सेल्सियस के लिए वॉल्यूम कितना बढ़ेगा? 1 by 273 of volume at 0. Volume at 0 बेटा हमने कितना ले लिया? वॉल्यूम एट 0 हमने V naught ले लिया। वॉल्यूम एट 0 हमने V naught ले लिया। सो वॉल्यूम एट 1 डिग्री कितना हो गया बेटा? V naught plus 1 by 273 of V naught. 2 degree पे कितना हो गया? V naught plus V naught into 2 by 273. Clear? Clear? ये बताओ वॉल्यूम एट 20 डिग्री सेल्सियस कितना होगा? कितना हो जाएगा? V naught plus V naught into, clear? Clear सभी को?
Volume at T degree Celsius is equals to volume at 0 degree Celsius plus volume at 0 degree Celsius into T by 273 JMD। बेटा इसका ग्राफ बना है, इसका ग्राफ बना है और इसका जरा ग्राफ बनाते हैं, और इसका ग्राफ बनाते हैं। Volume at T degree Celsius और यहाँ पे टेम्परेचर इन डिग्री सेल्सियस है ना। चलो temperature in degree Celsius, volume at temperature T, यहाँ वॉल्यूम we रखते हैं, टेम्परेचर इन डिग्री सेल्सियस। चलो आओ ग्राफ बनाते हैं। तो बेटा ग्राफ कैसे बनेगा, ये y axis पे, ये x axis पे। V is equals to V naught plus V naught into T by two seventy three. जरा रीअरेंज कर लेते हैं, है ना। V, V at T degree Celsius, V is equals to V naught into, ऐसे लिख लेते हैं बल्कि, V is equals to V naught by two seventy three into T plus V naught. अब बेटा ध्यान से देखो, V कहां पे गया है आपका, Y axis पे। मतलब हम ग्राफ बना रहे हैं volume versus temperature in degree Celsius. बताओ मेरे को ये ग्राफ क्या ऐसे बनेगा, ये बताओ ये करेक्ट है कि रॉन्ग है, ये बता दो पहले, अच्छा तो समझ में आए। स्ट्रेट लाइन कई लोग कह रहे हैं, बताओ ये सही है? केल्विन में ही ठीक है बेटा, ठीक तो है केल्विन में, ठीक है, ठीक तो है केल्विन में, पर दिक्कत क्या है? दिक्कत यह है कि एग्जाम में मान लो डिग्री सेल्सियस वाला ग्राफ चिपका दिया तो क्या बोलोगे? <laughs> एग्जाम में ग्राफ आ गया, चार ऑप्शन है डिग्री सेल्सियस, कहेगा केल्विन में ही ठीक है। ठीक है, तो तुम अपनी तरफ से तो सोचते रह जाओगे ठीक है, पर एक्चुअल में ठीक नहीं होगा। ठीक है। <laughs> ठीक है, तो एक्चुअल में ठीक नहीं होगा, समझे? बोलो ये बना दो एग्जाम में, कहना कि हाँ यार केल्विन में ही ठीक है सर, रख लो यही ठीक है। वो कहेगा नहीं ठीक है बेटा, ये गलत है, ठोक देगा ठीक की जगह, है ना। तो ये गलत है बेटा, तो इसीलिए इसका ग्राफ बनाते हैं। ये तो मैंने ग्राफ कैसे बनाया, मैंने कहा इक्वेशन लिखी v is equals to V naught plus V naught into T by two seventy three. इसको रीअरेंज करते हैं, v is equals to V naught by two seventy three into T plus V naught. अब कुछ सही लग रहा है, इसको इधर लिख लिया मैंने। अब जरा ध्यान से देखो बेटा, ये कहां पे है, y axis पे, ये कहां पे है, टेम्परेचर x axis पे है। तो बेटा ध्यान से देखो, y is equals to M x plus C का फॉर्म बन गया कि नहीं? सबसे आसान, मैं कई बार आप लोगों को ग्राफ बनाने का तरीका बता चुका हूं कि y is equals to m x plus c को फॉलो करो, है ना। इसको इधर लिखा v naught by two seventy three into T plus V naught. बेटा ये y axis पे v चला गया, t चला गया x axis पे, तो y is equals to m x plus c कर दिया बेटा मैंने। ये क्या हो गया, y intercept हो गया।
राइट, है ना। तो कैसा वाई इंटरसेप्ट है? पॉजिटिव। स्लोप भी कैसी है? Positive, V naught by two seventy three. तो पॉजिटिव स्लोप है, स्लोप कैसी है? पॉजिटिव है। वाई इंटरसेप्ट भी कैसा है? पॉजिटिव। तो बेटा पॉजिटिव स्लोप तो यू बनती है, वाई इंटरसेप्ट भी पॉजिटिव है, तो बेटा ग्राफ कुछ यू बन जाएगा। बोलो सही है अब कि अभी भी गलत है? अब बताओ करेक्ट है? बताओ अब करेक्ट है ये? वाई इंटरसेप्ट इसका पॉजिटिव, ये क्या वैल्यू हो गई? ये वैल्यू हो गई वी नॉट, है ना, वाई इंटरसेप्ट वी नॉट, ये वैल्यू हो जाएगी वी नॉट की, राइट, ये वैल्यू हो गई वी नॉट की। और बताओ स्लोप कितनी है? V naught by two seventy three, चलो वो भी सॉर्टेड है, स्लोप भी लिख लेंगे V naught by two seventy three. और कुछ इसमें बचा है करने को? स्लोप भी हो जाएगी इसकी। और कुछ बचा है बेटा इसमें करने को? बेटा एक बात बताओ, मैं पूछूं क्या ये पीछे आके यहां मिलेगा कि नहीं? क्या टेम्परेचर नेगेटिव हो सकता है कि नहीं? डिग्री सेल्सियस में तो हो सकता है बेटा नेगेटिव, केल्विन में नेगेटिव नहीं होता, केल्विन में जीरो केल्विन सबसे लीस्ट टेम्परेचर है, बट डिग्री सेल्सियस में तो नेगेटिव जा सकते हैं अपन। तो इसी लाइन को आगे बढ़ाते हैं, देखो जरा ये, अब ये ग्राफ कंप्लीट हुआ, इसी ग्राफ को अपन आगे बढ़ाते हैं। भाई डिग्री सेल्सियस में तो टेम्परेचर नेगेटिव में जाता ही है जी। अब बेटा ये बताओ ये कौन सी जगह है? यहां पे वॉल्यूम कितना हो गया है? इस जगह पे गैस का वॉल्यूम हो गया जीरो, है ना, मैं पीछे लाके मैंने जोड़ा, यहां पे गैस का वॉल्यूम क्या हो गया? जीरो। बेटा गैस का वॉल्यूम जीरो हो गया, गैस का वॉल्यूम जीरो हो गया, ये जीरो हो गया, ये जीरो हो गया, ये जीरो हो गया, वी नॉट कॉमन होके जीरो हो जाएगा। टेम्परेचर कितना आएगा? Minus two seventy three degree Celsius. Clear हुई बात? Absolute zero, minus two seventy three degree Celsius का मतलब ही क्या है? जीरो केल्विन, है ना। अगर हम बात करें टेम्परेचर कितना है? जीरो केल्विन, यहां पे आके volume zero. So this is the correct graph जब वॉल्यूम और टेम्परेचर इन डिग्री सेल्सियस हो और प्रेशर कैसा हो आपके पास, कांस्टेंट हो, ठीक है। इसमें बच्चों को कंफ्यूजन रहती है, इस ग्राफ की स्लोप में कंफ्यूजन रहती है। अभी इस पे सवाल आ जाए वॉल्यूम वर्सेस टेम्परेचर, बच्चा कहेगा straight line passing through origin, गलत। जब डिग्री सेल्सियस में टेम्परेचर हो तो straight line passing through origin नहीं होता है। क्लियर?
सही बता रहे हो, minus two seventy three point one five होता है, ये सही बोल रहे हो। एक्चुअल में ये टेम्परेचर होता है minus two seventy three point one five degree Celsius, है ना, बट आसानी के लिए, सहूलियत के लिए हम लोग माइनस टू सेवेंटी थ्री लिख लेते हैं। क्लियर हुई बात? तो जब डिग्री सेल्सियस में हो तो बेटा ग्राफ तब ओरिजिन से पास नहीं करेगा, याद रखना। जब केल्विन में देखा आपने, जब केल्विन में देखा आपने ए, ये, तब ग्राफ ओरिजिन से पास करता है। यहां पे देखो आपको क्या दिख रहा है, यहां पे देखो वॉल्यूम कितना है, जीरो। कब हुआ वॉल्यूम जीरो? जब टेम्परेचर कितना है, जीरो केल्विन। गैस का वॉल्यूम जीरो होता है जब टेम्परेचर जीरो केल्विन हो। यहां पे वॉल्यूम जीरो कब होगा? जब temperature minus two seventy three degree Celsius. Clear सभी को? चलो जे एम डी। एवोगैड्रोज हाइपोथेसिस। अब एवोगैड्रोज हाइपोथेसिस क्या है? ये बोलते हैं at constant temperature and pressure, दो चीज कांस्टेंट कर लो। एवोगैड्रो हाइपोथेसिस के लिए क्या क्या कांस्टेंट कर लो? कांस्टेंट टेम्परेचर एंड प्रेशर, दोनों चीजें कांस्टेंट कर लो। At constant temperature and pressure, ये बोल रहे हैं दोनों चीजें कांस्टेंट करो, कांस्टेंट टेम्परेचर एंड प्रेशर। अच्छा भैया कर लिया, फिर बताओ, equal volumes of all gases contain equal number of molecules. Equal volumes of all gases contain equal number of molecules. बेटा मान लो यहां पे मेरे पास कोई एक गैस है, कौन सी गैस है सर जी? मान लो यहां पे मेरे पास कार्बन डाइऑक्साइड है और मेरे पास मान लो हंड्रेड एम एल है कार्बन डाइऑक्साइड, और मान लो हंड्रेड एम एल कार्बन डाइऑक्साइड है। मान लो इसके बाद मेरे पास दूसरी गैस कोई ले लेते हैं, मान लो मेरे पास अमोनिया है, एन एच थ्री अमोनिया है, मेरे पास सौ एम एल अमोनिया है, और मान लो बेटा मेरे पास सल्फर डाइऑक्साइड है, सौ एम एल सल्फर डाइऑक्साइड है। तो मेरे पास अलग अलग विभिन्न विभिन्न प्रकार की गैसेज हैं, ठीक है, विभिन्न विभिन्न प्रकार की गैसेस हैं, सभी के सौ सौ एम एल। तो बेटा इन सभी में नंबर ऑफ मॉलिक्यूल्स क्या होंगे? सेम होंगे, है ना। अगर नंबर ऑफ मॉलिक्यूल्स की बात करूं तो सबके सेम होंगे। So equal volume of all gases contain equal number of molecules. इसमें मान लो एक्स मॉलिक्यूल्स, तो इसमें भी एक्स मॉलिक्यूल्स, इसमें भी एक्स मॉलिक्यूल्स, ठीक है। जितना ज्यादा वॉल्यूम उतना ज्यादा मॉलिक्यूल्स, ठीक है। Equal volumes of all gases contain equal number of molecules. कहने का मतलब volume is directly proportional to, ठीक है, volume is directly proportional to number of molecules. Volume is directly proportional to number of molecules. Clear? Clear?
ठीक है, ये है एवोगैड्रोज हाइपोथेसिस। जरा ये देखो बेटा, मेरे पास ऑक्सीजन है 50 एमएल, इसके एक्स मॉलिक्यूल हैं। मेरे पास हाइड्रोजन है 100 एमएल, तो इसके कितने मॉलिक्यूल होंगे? हीलियम 200 एमएल, मीथेन 10 एमएल। आप सबके नंबर ऑफ मॉलिक्यूल्स बताओ, चलो सबके नंबर ऑफ मॉलिक्यूल्स 50 एमएल। देखो टाइप ऑफ गैस से हमें फर्क नहीं पड़ता, कौन सी गैस है इससे फर्क नहीं, हमें इतना पता है equal volumes of all gases contain equal number of molecules. यहां ऑक्सीजन का 50 एमएल में एक्स मॉलिक्यूल है, तो हाइड्रोजन के 50 एमएल में भी एक्स मॉलिक्यूल होंगे, और वॉल्यूम और number of molecules directly proportional है। तो 50 की जगह 100 किया तो बेटा नंबर ऑफ मॉलिक्यूल कितने हो जाएंगे? आई बात समझ में, है ना? आई बात समझ में? क्या बोल रहे हैं? Equal volumes of all gases contain equal number of molecules. ठीक है, सबके 100 100 एमएल थे, सब में इक्वल नंबर मॉलिक्यूल्स थे। अभी क्या बोला, इसके 50 इसके 100, तो इसके 50 में एक्स हैं तो इसके 50 में भी एक्स होंगे, तो इसके 100 में 2x हो गए, इसके 50 में भी एक्स होंगे, तो इसके 200 में 4 गुना, तो ये कितने हो जाएंगे? 4x molecules हो जाएंगे। ठीक है, इसके 50 में भी एक्स मॉलिक्यूल्स होंगे, तो 10 में बेटा 50 से 5 गुना घट गए, तो कितना हो जाएगा? बोलो, सभी का आ गया एक्स बटे फाइव, फोर एक्स है। इसके 50 में एक्स हैं तो इसके भी 50 में एक्स होंगे। Equal volumes of all gases contain equal number of molecules. इसके 50 में एक्स मॉलिक्यूल तो इसके 50 में भी एक्स होंगे, पर इसके दिए कितने हैं? 100, दो गुना तो मॉलिक्यूल भी दो गुना। इसके 50 में भी एक्स होंगे पर दिया कितना है? 200, चार गुना तो ये भी चार गुना। इसके 50 में भी एक्स होंगे पर है कितना ये? 10, यानी 5 गुना कम है तो एक्स बटे पांच, सभी को आ गया। Next, number of molecules in 100 ml of each O2, NH3 and CO2 at STP are in order. बताएं बच्चों, बताएं। C, equal volumes of all gases contain equal number of molecules. Clear? At STP, standard temperature pressure, तो टेम्परेचर और प्रेशर क्या कर दिया इन्होंने? कांस्टेंट कर दिया।
Standard temperature and pressure, तो टेम्परेचर और प्रेशर क्या कर दिया इन्होंने, कांस्टेंट कर दिया। तो भाई जब टेम्परेचर और प्रेशर कांस्टेंट है तो equal volumes of all gases contain equal number of molecules, है ना। सो नंबर ऑफ मॉलिक्यूल्स तीनों में बराबर। नेक्स्ट आइडियल गैस इक्वेशन, या इसी को हम लोग बोलते हैं क्या, equation of state, ideal gas equation या इक्वेशन ऑफ स्टेट। तो बेटा अपन ने आइडियल गैस इक्वेशन सबने देख रखी होगी क्या होती है, पीवी सभी को पता है आइडियल गैस इक्वेशन क्या होती है, PV is equals to N R T, यही होती है बेटा, PV is equals to N R T, सबने पढ़ रखा हो केमिस्ट्री में इतना तो। PV is equals to N R T, है ना। अब बेटा P के इसलिए स्टैंड करता है इसमें, P होता है प्रेशर, ऐसे ही लिख लेते हैं, सभी को पता ही होगा ये तो। P stands for, P stands for pressure, ठीक है। V बेटा सबको पता है वॉल्यूम, N सबको पता है नंबर ऑफ मोल्स, R सबको पता है यूनिवर्सल गैस कांस्टेंट, और T बेटा टेम्परेचर इन केल्विन, ठीक है। अब इसमें बात आती है सर कि R की कौन सी वैल्यू लें, कब कौन सी वैल्यू लें। बेटा ध्यान दें, अगर आपने प्रेशर मेजर किया है एटमॉस्फेयर में, वॉल्यूम मेजर किया है लीटर्स में, ठीक है, प्रेशर अगर आपने लिया है किसमें, अगर आप प्रेशर मेजर कर रहे हो एटमॉस्फेयर में, वॉल्यूम मेजर कर रहे हो लीटर्स में, नंबर ऑफ मोल्स सही रहेगा। आर की वैल्यू लेंगे 0.082 एटीएम लीटर पर मोल केल्विन, ये 0.082 एटीएम लीटर पर मोल केल्विन, यहां 8.314 वाली वैल्यू यूज नहीं करेंगे आर की, वो करते हैं एनर्जी के टर्म में। आर की दो वैल्यू सबने सुन रखी होगी, एक 0.082 एटीएम लीटर पर मोल केल्विन और एक 8.314 जूल पर मोल केल्विन। तो वो 8.314 जूल पर मोल केल्विन, जूल वो एनर्जी वाले टर्म्स में यूज किया करो, जहां काइनेटिक एनर्जी की बात हो, इंटरनल एनर्जी की बात हो, वहां पे। और ये 0.082 एटीएम लीटर कहां पे, आइडियल गैस इक्वेशन में PV is equals to nRT में यूज करेंगे। क्लियर है सभी को? PV is equals to nRT, सभी को क्लियर? तो अगर आपके पास प्रेशर एटीएम में हो, वॉल्यूम लीटर में हो तो इक्वेशन। अब सर मान लो प्रेशर एटीएम में नहीं है तो, तो प्रेशर को एटीएम में चेंज कर लेना, ये सब तो आपको पता ही होगा, मैं बता चुका हूं, है ना। प्रेशर किसमें रखा, एटीएम में, वॉल्यूम किसमें रखा, लीटर्स में, आर क्या रखा, 0.082 एटीएम लीटर पर मोल केल्विन, टेम्परेचर किसमें रखा, केल्विन में, और नंबर ऑफ मोल्स तो नंबर होता है।
आइडियल गैस इक्वेशन का कोई भी सवाल तुम्हारे सामने आ गया, ठीक है, आइडियल गैस इक्वेशन का कोई भी सवाल तुम्हारे सामने आ गया तो प्रेशर किसमें रखोगे आप? एटीएम में रखोगे, खत्म। आइडियल गैस इक्वेशन का कोई भी सवाल तुम्हारे सामने आ जाए, प्रेशर किसमें रखोगे? एटीएम में। वॉल्यूम किसमें रखोगे? लीटर्स में रखोगे, और आर 0.082। अब मान लो प्रेशर एटीएम में नहीं दिया है तो आइडियल गैस इक्वेशन का कोई भी सवाल सामने आता है, बस कोई भी सवाल, प्रेशर हो सकता हो आपको पास्कल में दिया हो, न्यूटन पर मीटर स्क्वायर है ना, हो सकता हो बार में दिया हो, टॉर में दिया हो, मिलीमीटर ऑफ एचजी। प्रेशर किसमें रखना है बेटा? एटीएम में। वॉल्यूम किसमें? लीटर्स में। तो कन्वर्ट करना आता है सबको, सबको पता है वन एटीएम, सभी को पता है one ATM is nearly equal to one bar is nearly equal to ten to the power five pascal, which is ten to the power five newton per metre square, which is nearly equal to 760 mm of Hg, which is nearly equal to 760 torr. तो यहां से आप कन्वर्ट कर सकते हो, प्रेशर किसी भी यूनिट में दिया हो आप उसको इंटर कन्वर्ट कर सकते हो, राइट राइट। प्रेशर किसी भी यूनिट में दिया हो आपके पास, आप उसको कन्वर्ट कर सकते हो। One ATM is nearly one bar ten to the power five pascal, ten to the power five newton per metre square, seven sixty M M of H G, seven sixty torr. और अगर वॉल्यूम की बात करें बेटा, वॉल्यूम के बारे में बता चुका हूं मैं आपको, one litres is nearly equal to, नहीं, is equal to ten to the power minus three metre cube is equals to ten की power three centimetre cube is equals to, और बताओ और क्या हो जाएगा, वन डेसीमीटर क्यूब, यही है, सही है, सही है। One litre is ten power minus three metre cube, ten power three centimetre cube, one decimetre cube. You can change. तो बेटा आपको जिसमें भी प्रेशर दिया हो, आप प्रेशर किसमें रखोगे? एटीएम में रखोगे। वॉल्यूम जिसमें भी दिया हो लीटर्स में रखोगे, और आर की वैल्यू 0.082 रखोगे। क्लियर? क्लियर? यस, सभी को क्लियर हो गई बात। और चेंज कर लेना, प्रेशर जिस भी यूनिट में दिया हो उसको एटीएम में, वॉल्यूम जिसमें भी दिया हो उसको लीटर्स में। चलो सवाल आ गया बेटा 2004, बताएं सभी लोग उत्तर इसके। The equation of state for 5 gram of oxygen at pressure P and temperature T when occupying a volume V will be R is the gas constant. इसलिए बेटा इसको पढ़ा रहा हूं क्योंकि सवाल आ रखे हैं यहां से। क्या बोला है? द इक्वेशन ऑफ स्टेट, है ना, इक्वेशन ऑफ स्टेट मतलब आइडियल गैस इक्वेशन लिखनी है, है ना। ये देखो इक्वेशन ऑफ स्टेट या आइडियल गैस इक्वेशन क्या लिखी जाएगी बेटा यहाँ पे, PV is equals to nRT. बेटा n नंबर ऑफ मोल्स क्या होता है? Mass upon molar mass, right. यहां कितना मास गिवन है? 5 ग्राम, और ऑक्सीजन का मोलर मास क्या होता है बेटा? 32। तो PV is equals to पांच बटे बत्तीस into R T. Option A हो जाएगा मेरे ख्याल से। PV is equals to पांच बटे बत्तीस इंटू आर टी। सभी को क्लियर है ये? क्लियर? ए ए ए ए ए सभी ने बोल दिया। चलो आगे बढ़ते हैं। Next, density of a gas. अब डेंसिटी की बात करते हैं बेटा। डेंसिटी सभी को पता है क्या होती है। डेंसिटी क्या होती है बेटा? मास अपॉन वॉल्यूम होती है, राइट। आओ निकालते हैं बेटा। आइडियल गैस इक्वेशन लिखो आप, आप आइडियल गैस इक्वेशन लिखो, वहीं से काम बन जाएगा। आइडियल गैस इक्वेशन क्या है? PV is equals to nRT। बेटा N number of moles, number of moles को अपन क्या लिख सकते हैं? Mass upon molar mass. So PV is equals to mass upon molar mass into R into T लिख सकते हैं। हाँ, density mass upon volume. So PV is equals to nRT में मैंने एन की जगह mass upon molar mass into RT कर दिया। अब बेटा अगर मैं वॉल्यूम को इधर ले आऊं, इसको इधर ले जाऊं, वॉल्यूम को इधर ले आऊं, मास अपॉन वॉल्यूम, मैं वॉल्यूम को इधर ले आया, मास अपॉन वॉल्यूम है ना, एम ऊपर गया आरटी नीचे, is equals to PM upon RT लिख सकते हैं। PV is equals to nRT लिखा, एन की जगह मैंने क्या लिखा? मास अपॉन मोलर मास, है ना। नंबर ऑफ मोल्स क्या होता है? मास अपॉन मोलर मास। मैंने कहा वॉल्यूम को इधर ले आते हैं, एम अपॉन वी, है ना, एम अपॉन वी, और इस कैपिटल एम को इधर भेज दिया, पीएम अपॉन आरटी हो गया। बेटा एम बाई वी क्या बन जाएगा? डेंसिटी। देखो M by V is equals to PM by R T. M by V क्या बन गया बेटा? Density is equals to PM upon R T. याद रखेंगे बेटा इसको, मेरे ख्याल से केमिस्ट्री में याद किया होगा आपने, शायद नहीं किया तो अभी कर लेंगे, कोई दिक्कत नहीं। D is equals to PM by R T, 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 D is equals to PM by R T. खत्म। Density, so density of gas बेटा PM by R T. अब बेटा इसमें क्या क्या चीज है? डी डेंसिटी है, पी प्रेशर है, एम मोलर मास है, आर गैस कांस्टेंट है और टी टेम्परेचर है। बेटा कैसे कैसे रखना है जरा ध्यान से देखें, इसको याद तो रखना ही है, कैसे कैसे रखना है जरा ये भी देखें। अब देखें पी क्या है इसमें बेटा? प्रेशर, ठीक है, प्रेशर किसमें होगा? एसआई यूनिट, न्यूटन पर मीटर स्क्वायर। एम क्या है? Molar mass, so molar mass भी एसआई यूनिट में बेटा, एसआई यूनिट बोले तो केजी में, ठीक है। आर बेटा यूनिवर्सल गैस कांस्टेंट है, तो इसकी भी एसआई यूनिट, एसआई यूनिट क्या होती है इसकी? 8.314 जूल पर मोल केल्विन, ठीक है। और टी क्या है बेटा? टेम्परेचर इन केल्विन। फॉर्मूला याद हो गया, D is equals to PM by R T, सभी को याद हो गया? एक बच्चा कह रहा है is this live lecture? No बेटा, दिस इज रिकॉर्डेड, ओके। मेरे को पता था इसी टाइम पे कोई बच्चा कमेंट करेगा लाइव लेक्चर नाम का, शातिर हूँ मैं, पहले से सोच के बैठा था, ठीक है, clear, okay. PM by R T, और सब कुछ किसमें रखना है बेटा? एसआई यूनिट में रखना है, पीएम बाई आर टी, सब कुछ एसआई यूनिट में, पीएम बाई आर टी, ठीक है। प्रेशर एसआई यूनिट में, मोलर मास एसआई यूनिट में। मोलर मास बेटा देखो जनरली तुमको ग्राम में याद होता है कि 32 ग्राम रख दें ऑक्सीजन का, गलत हो जाएगा। यहाँ केजी में रखना है, तब आपकी डेंसिटी किसमें आएगी? डेंसिटी आपकी आएगी एसआई यूनिट में, केजी पर मीटर क्यूब में आएगी, ठीक है। अच्छा बेटा इसके अंदर एक चीज और देखो, आपने देखा D is equals to PM by R T, ठीक है, यहां तक तो सब कहानी सेम थी, सही थी। बेटा एक बात बताओ, क्या मैं M को, मोलर मास को, क्या मैं M को, मोलर मास को ये लिख सकता हूं, mass of one molecule into Avogadro number, क्या ये सही है? क्या मैं मोलर मास को, क्या मैं मोलर मास को mass of one molecule into number of molecules in one mole ऐसे लिख सकता हूं? बताएँ, बताएँ, लिख सकता हूं। मोलर मास क्या होगा? Mass of one molecules into, molar mass क्या होगा? Mass of one molecule into number of molecules in one mole, तो उसको मैंने Na लिख लिया। तो बेटा मैं D is equals to P, M की जगह M into Avogadro number upon R into T ऐसे लिख सकता हूं। बोलो सही है? मोलर मास क्या होता है भाई? मोलर मास क्या होता है? Mass of one molecule into number of molecules in one mole, है ना, यही तो होता है मोलर मास। एक मोल के मॉलिक्यूल का मास, एक मोल में कितने मॉलिक्यूल होते हैं? एवोगैड्रो नंबर, और एक मॉलिक्यूल का मास हमने एम ले लिया। मोलर मास क्या है? Mass of one mole of molecule. एक मोल में कितने मॉलिक्यूल हैं? Na, और एक मॉलिक्यूल का मास स्मॉल एम, है ना। अब बेटा Na को अगर मैं नीचे लाऊं तो D is equals to P M upon R upon Na, into T, ऐसे लिख सकते हैं। D is equals to P M R upon N A into T. बेटा R upon N A क्या बनता है? R upon N A क्या बनता है? R upon N A क्या बनता है? याद है पिछले लेक्चर में बताया था। R by N A क्या बनता है? K, Boltzmann constant. तो ये भी एक फॉर्मूला बन गया डेंसिटी का, P M by K T, P M by K T. Clear? K सभी को याद है, P M by K T. अब बेटा डिफरेंस क्या हुआ, यहां पे एम क्या है? मास ऑफ वन मॉलिक्यूल है, मास ऑफ वन मॉलिक्यूल, और के क्या है? Boltzmann constant, mass of one molecule. तो डेंसिटी के दो फॉर्मूले हो गए हमारे पास, एक हो गया डेंसिटी का हमारा P M by R T, ठीक है। अब बेटा जब भी मोल से मॉलिक्यूल की तरफ जाते हैं ना, जब भी मोल से मॉलिक्यूल की तरफ जाते हैं तो कैपिटल एम यानी मोलर मास की जगह मॉलिक्यूलर, मोलर मास की जगह मॉलिक्यूल का मास ले लो। जब भी मोल से मॉलिक्यूल की तरफ जाओ तो कैपिटल एम यानी मोलर मास की जगह मॉलिक्यूल का मास रख दो और आर की जगह के रख दो, खत्म। सिर्फ यहां के लिए नहीं, हमेशा के लिए बता रहा हूं, कई जगह ये कन्वर्जन आएगा आपके पास, सिर्फ यहां पे नहीं, कई जगह ये कन्वर्जन आएगा आपके पास कि जब भी आपको D is equals to P M by R T है जैसे, ठीक है, जब भी आपको ऐसा करना हो, जैसे आपने मोलर मास की जगह आप चाहते हो मॉलिक्यूल का मास, तो यहां पे स्मॉल एम और आर की जगह क्या रख दो, K, P M by K T. Clear? P M by K T, right. चलो सवाल फेज टू 2016, क्या सवाल है? A given sample of an ideal gas occupies volume V at a pressure P and absolute temperature T. The mass of each molecule of the gas is M. Which of the following gives the density of the gas? तो बेटा डेंसिटी ऑफ द गैस के क्या फॉर्मूले हमारे पास? D is equals to P M by R T, और अगर इसकी जगह हम मॉलिक्यूल का मास रखें तो R की जगह हम K रख देंगे, P M by K T, option C. ठीक, क्लियर सभी को? हाँ बेटा, जो भी वेट रखो केजी में रखो, एसआई यूनिट में रखो, जो भी रखो एसआई यूनिट में, जो भी रखो एसआई यूनिट में। नेक्स्ट, रीटेस्ट 2015, देखो डेंसिटी के ऊपर सवाल आए हुए हैं। रीटेस्ट 2015 क्या है? Two vessels separately contain two ideal gas A and B at the same temperature. The pressure of A B, क्या है अपने पास? टू वेसल्स हैं, Two vessels A and B separately contain two ideal gases at the same temperature. Temperature क्या है बेटा? सेम है, है ना। Two vessels separately contain two ideal gases A and B at the same temperature. The pressure of A being twice that of B. तो प्रेशर ऑफ B को अगर मैं P मान लूं, तो प्रेशर ऑफ A क्या है? 2P हो जाएगा। The pressure of A being twice that of B. Under such conditions, the density of A is found to be 1.5 times the density of B. Under such conditions, the density of A is found to be 1.5 times the density of B. तो डेंसिटी ऑफ B को अगर मैं डेंसिटी ऑफ B को अगर मैं D मान लूं तो इसकी डेंसिटी 1.5 D हो जाएगी। बोलो सही है? यही तो बोल रहा है ना। Under such conditions, the density of A is found to be 1.5 times the density of B. तो इसको अगर D माना तो ये 1.5 D हो गई। तो बेटा डेंसिटी से कंपैरिजन करते हैं। D क्या होता है? The ratio of their molecular weight, है ना, मोलर मास का कंपैरिजन पूछा है। The ratio of molecular weight, molar mass का कंपैरिजन। तो बेटा D is equals to P M by R T, यही होता है। D is equals to P M by R T. अब बेटा देखो दोनों में टेम्परेचर क्या है? सेम, दोनों में R की वैल्यू क्या होगी? सेम, तो ये तो कांस्टेंट है, दोनों में टेम्परेचर भी सेम है, दोनों का R भी, तो अपन सीधा सीधा बोल सकते हैं D2 by D1 सिर्फ PM पे डिपेंड करेगा, ये तो चले जाएंगे, R और T तो कांस्टेंट है, T दोनों में same R, so D2 by D1 क्या हो जाएगा? P2 M2 upon P1 M1, है ना। अब बेटा D2 यहां डेंसिटी कितनी है? D, और D1 यहां डेंसिटी कितनी है? 1.5 D। P2 यहां प्रेशर कितना है? P, M2 इसका मोलर मास कितना है पता नहीं, molar mass of B upon P1 इसका मोलर प्रेशर कितना है? 2P, M1 इसका मोलर मास कितना हो जाएगा? MA, सही है। यहां से P से P cancel, D से D cancel हो गया, अपने को चाहिए MA by MB, तो इसको इधर ले जाओ, MA by MB is equals to 1.5 बटे 2, तो पॉइंट हटा 0, 5 3 ज़ा 15, 5 4 ज़ा 20, 3 बटे 4 आ गया सभी का, 3 बटे 4 सभी का आ गया, सी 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 सी, 3 बटे 4, clear clear, C C C C C, clear. Next 2008, देखो डेंसिटी पे ही सवाल आ रखे हैं, क्या है? At 10 degree Celsius the value of density of a fixed mass of an ideal gas divided by its pressure is x। क्या बोल रहा है कि 10 डिग्री सेल्सियस पे the value of density of fixed mass of an ideal gas divided by its pressure is x। ये बोल रहा है density of fixed mass of a gas divided by its pressure is x। इसकी वैल्यू दे रहा है हमें, है ना, डेंसिटी की वैल्यू नहीं है। The density of fixed mass of an ideal gas divided by its pressure is x। अच्छा बेटा डेंसिटी क्या होती है? P M by R T। ये हमसे क्या बोल रहा है? The density of fixed mass of divide by its pressure is x at 110 degree Celsius this ratio is. हमसे इस रेशियो की बात कर रहा है, d बाई पी की, है ना, नहीं समझे। हमसे क्या पूछ रहा है? डेंसिटी नहीं पूछ रहा, क्या पूछ रहा है? At 10 degree Celsius the value of the density of fixed mass of an ideal gas divided by its pressure. So density upon pressure की वैल्यू पूछ रहा है। पहले बोल रहा है x है, 110 डिग्री सेल्सियस पे ये वैल्यू कितनी हो जाएगी डेंसिटी अपॉन प्रेशर। तो बेटा डेंसिटी अपॉन प्रेशर क्या है? M by R T। हमसे इसकी वैल्यू पूछ रहा है, ठीक है। M तो बेटा सेम रहेगा, R भी सेम रहेगा, तो डेंसिटी अपॉन प्रेशर क्या है? इनवर्सली प्रोपोर्शनल टू टेम्परेचर है, है ना। चाहो तो दोनों बार लिख सकते हो। Density upon pressure is M by R T। पहली बार वैल्यू कितनी है? 10 degree Celsius the value of density of fixed mass of an divide pressure is x। तो d बाई पी की वैल्यू x है। टेम्परेचर कितना है? 10 डिग्री सेल्सियस यानी 283 केल्विन, है ना। टेम्परेचर केल्विन में रखना होता है, बोलो सही है। अपन से डेंसिटी अपॉन प्रेशर की वैल्यू कितनी दी है? 10 डिग्री सेल्सियस पे x है, तो d बाई पी की वैल्यू x है जब टेम्परेचर कितना है 10 डिग्री, तो अपन ने 283 रख लिया। फिर बेटा क्या बोल रहा है? At 110 degree Celsius this ratio is, अब टेम्परेचर 110 कर दिया, पूछा अब ये रेशियो कितना होगा। मान लेते हैं d बाई पी का रेशियो अब y है, at 110 degree Celsius this ratio is, तो मान लेते हैं 110 पे इसकी वैल्यू y है, m तो बेटा सेम रहेगा, r भी सेम रहेगा, टेम्परेचर कितना है 110, कितना हो जाएगा 273 प्लस 110, 373, 383। अब हमसे बेटा y की वैल्यू ही तो पूछ रहा है कि y कितना है, हमने तो मान लिया, ये कह रहे हैं at 110 degree Celsius this ratio is, हमने कहा चलो इसको y मान लेते हैं, तो हमने कहा y is equals to d by P m by R T, तो m by r और t की जगह रख दिया। बेटा y अपॉन x कर दो, y अपॉन x, m और r तो कट जाएगा, इनवर्सली प्रोपोर्शनल टेम्परेचर दिख रहा है, सो y के सामने x वाला टेम्परेचर, x के सामने y वाला temperature, y is equals to सभी का आ गया? B B B B B B, D कैसे आ रहा है? थोड़ा सा मिस्टेक और आंसर चला गया D. Hi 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 hi. कई लोग बी बोल रहे हैं, कई लोग डी बोल रहे हैं। ओए होए बेटा आराम से देखो, डेंसिटी अपॉन प्रेशर क्या बनेगा? M by R T. बेटा ये जो रेशियो है ये टेम्परेचर से इनवर्सली प्रोपोर्शनल है, ये जो रेशियो है टेम्परेचर से इनवर्सली प्रोपोर्शनल है। स्टार्टिंग में आपने एक्स माना, बाद में आपने वाई माना, बाद के टेम्परेचर को ऊपर लिखोगे, बाद का टेम्परेचर 110, भाई डी बाई पी यही तो रेशियो है ना, density of fix mass divide by its pressure. बेटा ये जो रेशियो है टेम्परेचर से इनवर्सली प्रोपोर्शनल है, शुरुआत के रेशियो को एक्स माना, बाद के रेशियो को वाई माना, तो बेटा टेम्परेचर तो उल्टा उल्टा जाएगा, तो वाई का टेम्परेचर ऊपर 110 यानी 383 ऊपर, और एक्स का टेम्परेचर नीचे यानी 283। अब अपने को वाई की वैल्यू चाहिए ना, सो y is equals to क्या हो जाएगा, 283 अपॉन 383 इंटू एक्स। क्लियर? क्लियर? आगे बढ़े, चलो ideal gas and real gas, एक आखिरी बार चर्चा करेंगे आइडियल गैस रियल गैस पे, बहुत ज्यादा डिटेल में नहीं जाएँगे हम, कॉम्प्रेसिबिलिटी फैक्टर जेड की हम बिल्कुल बात नहीं कर पाएँगे आपसे, ठीक है। आप सोच रहे हो कि हम जेड की बात करें उसके बाद हम इसके अंदर कांस्टेंट की बात करें ए और बी की, वो हम लोग बिल्कुल नहीं करेंगे। रियल गैस की इक्वेशन भी नहीं सीखेंगे अपन, ऊपर ऊपर से। तो बेटा आइडियल गैस की इक्वेशन क्या है अपने पास? आइडियल गैस की इक्वेशन क्या है? आइडियल गैस की इक्वेशन है PV is equals to nRT, यही है। बेटा एक मोल की बात करें अगर, फॉर वन मोल n की वैल्यू वन हो जाएगी, PV is equals to RT हो जाएगा। बेटा PV अपॉन RT की वैल्यू कितनी होगी? वन। एक मोल की अगर हम बात करें, अगर हम PV is equals to nRT, ideal gas की इक्वेशन लिखी मैंने, मैंने आइडियल गैस की इक्वेशन लिखी, क्या लिखा? PV is equals to nRT। मैंने कहा अगर एक मोल की बात करें, नंबर ऑफ मोल्स को वन रखा, n की value one, PV is equals to RT हो गया, RT को नीचे लाया, PV by RT की वैल्यू को मैंने वन रख दिया। अच्छा बेटा ये कब ट्रू होगा, किस टेम्परेचर पे, किस प्रेशर पे? हमेशा, हमेशा आइडियल गैस के लिए ये चीज हमेशा ट्रू होगी, ऑलवेज वैलिड होगी, है ना। आइडियल गैस के लिए ऑलवेज वैल्यू है ना। For ideal gas, for one mole of ideal gas, for one mole of ideal gas क्या होगा? PV वन मोल, एन की जगह वन, सही है। For 1 mole of ideal gas N की जगह 1 रखा, PV is equals to RT, PV by RT is equals to 1, है ना। अब देखो क्या कहानी होती है REAL गैस में। मैं यहां एक ग्राफ बना रहा हूं, PV by RT versus temperature या versus pressure, PV by RT versus pressure. तो बेटा PV by RT की वैल्यू कितनी होगी, 1, ये वैल्यू मान लेते हैं 1, ठीक है। कितनी वैल्यू है, 1, PV by RT की वैल्यू 1। तो PV by RT की वैल्यू 1 बेटा किसके लिए होती है, आइडियल गैस के लिए। कब होती है, Always, always, right. PV by RT की वैल्यू क्या होती है, Always 1 for ideal gas. यहां देखो PV is equals to nRT लिखा मैंने, बेटा संकल्प बैच का वहां लगा है कम्युनिटी में लिखा है बेटा, पढ़ने वाली लैंग्वेज में लिखा है कि क्लास कल होगी, ठीक है, वहां लिखा हुआ है। वहां पे आप एनसीईआरटी वाला चैनल पे जाओगे, कम्युनिटी के ऊपर बेटा आपको चमकता हुआ वहां पे ऐसे तारा सा दिखेगा, वहां पे लिखा है क्लास होगी कल, ठीक है, तो उसको आप देख सकते हो। हाँ चलो, सो PV is equals to nRT, N की वैल्यू मैंने 1 रखा, PV is equals to PV by RT क्या हो गया, 1 हो गया। अब मैं यहां पे आया, PV by RT की वैल्यू 1 कब होती है बेटा, Always 1 for ideal gas. पर जरा REAL गैस के लिए देखो, REAL गैस के लिए ध्यान से, REAL गैस के लिए जरा देखते हैं। ये REAL गैस की PV बटे RT की वैल्यू है जो कि 1 नहीं, ये REAL गैस की PV बटे RT की वैल्यू है जो कि 1 नहीं है। आइडियल गैस की PV बटे RT की वैल्यू हमेशा 1, ऑलवेज, बट REAL गैस की देखो कुछ 1 से कम है, कम है, कम है, कम है, कम, 1 हुई, 1 से ज्यादा, 1 से ज्यादा, 1 से ज्यादा। ये डॉटेड लाइन है बेटा आपकी REAL गैस, पीली लाइन आइडियल गैस जैसे पहला बना रहे थे हम लोग। इसके लिए PV by RT की वैल्यू हमेशा 1 और डॉटेड लाइन अपनी REAL गैस, ठीक है, पीली line ideal gas, dotted line अपनी ideal gas, sorry REAL gas. तो REAL गैस की देख रहे हो पहले 1 से कम, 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 फिर 1 से ज्यादा होगी। ये मान लेते हैं बेटा टेम्परेचर T1 की कहानी है, टेम्परेचर T1 की है। अगर मैं टेम्परेचर बढ़ाऊं तो क्या होगा बताओ? टेम्परेचर बढ़ाऊं, मान लो मैं टेम्परेचर T2 के लिए बनाऊं ग्राफ, तो PV by RT की वैल्यू 1 के पास आएगी कि 1 के दूर जाएगी?
बताओ, अगर मैं टेम्परेचर बढ़ाऊं तो ये जो ग्राफ है ये पीली लाइन के पास में आएगा कि उससे दूर जाएगा? वन के पास आएगी वैल्यू कि वन से दूर जाएगी? हाँ, ये जेड की वैल्यू, पर मैं कॉम्प्रेसिबिलिटी फैक्टर नहीं, मैं केमिस्ट्री नहीं पढ़ा रहा हूं पूरी। अगर मैं टेम्परेचर बढ़ाऊं तो ये जो पीवी बाई आरटी की वैल्यू ये वन के पास आएगी कि दूर जाएगी? वन के पास आएगी कि दूर जाएगी? पास आएगी। टेम्परेचर बढ़ाने पे क्या होती है? Real gas behave as ideal gas. तो मैंने टेम्परेचर बढ़ाया और टेम्परेचर बढ़ाने पे मुझे क्या मिला? ये कुछ ग्राफ मिला। टेम्परेचर बढ़ाने पे क्या हुआ कि ग्राफ और ज्यादा, रियल गैस और ज्यादा आइडियल गैस के क्लोज आ गई। ये, ये मैंने ग्राफ बना दिया एट टेम्परेचर T2, लिख देता हूं ये एट टेम्परेचर T2, ये भी आइडियल रियल गैस ही है, ठीक है। जाहिर सी बात है T2 is greater than T1। तो हमने क्या देखा कि हाई टेम्परेचर पे क्या दिख रहा है हमें? Real gas tends to ideal gas. पर बेटा जरा ध्यान से देखो, जब लो प्रेशर है, देखो नीचे प्रेशर है, जब लो प्रेशर, एकदम लो प्रेशर, उस टाइम पे भी तो रियल गैस आइडियल गैस के जैसा बिहेव कर रही है। हाई टेम्परेचर पे तो सबको समझ में आ रहा है, राइट? हाई टेम्परेचर पे तो सबको समझ में आ रहा है। अगर हम लोग लो प्रेशर पे देखें, लो प्रेशर पे आ जाएं, लो प्रेशर पे जरा ध्यान से देखो, लो प्रेशर पे क्या है? लो प्रेशर पे बेटा दोनों रियल गैसेस कैसी बिहेव कर रही हैं? आइडियल गैसेस ही, दोनों वन के क्लोज हैं। तो एक तो हाई टेम्परेचर एंड दूसरा क्या? लो प्रेशर, है ना। तो अपन लिख सकते हैं एच टी एल पी। ध्यान से देखो, लो प्रेशर पे भी दोनों लाइंस कहां पे मिल रही हैं? वन पे मिल रही हैं। यस, दोनों लाइन कहां पे मिल रही हैं? वन पे, लो प्रेशर। और बा-, बाकी कहां पे बेटा? हाई टेम्परेचर पे, है ना। ये टेम्परेचर टी वन है, ये कम था तो इसमें बहुत दूर जा रहे हैं। टेम्परेचर टी टू बढ़ाया, पास आ गए। अभी और बढ़ाएं टी थ्री तो और पास आ जाएंगे। Clear? Low pressure high temperature. देखो जब प्रेशर लो कर रहे हैं तब भी दोनों वन के करीब। यहां पे बेटा आपका kinetic theory of gas start कर रहे हैं, थोड़ा सा दस मिनट का ब्रेक ले रहा हूं मैं, इसके बाद अपन kinetic theory of gas start करते हैं।
हाँ भाई चलो शुरू किया जाए आगे कहानी। बहुत स्लो चल रही है। हाँ आज बहुत है भी थोड़ा सा ना, ये थोड़ा सा आपका जो टॉपिक था पूरा थ्योरेटिकल टाइप का आइडियल गैस इक्वेशन, आप तेज लपेट देते हैं KINETIC THEORY OF GASES। आओ अब तेजी से करते हैं, आओ अब तेजी में पकड़ते हैं। चलो KINETIC THEORY OF GASES start करते हैं बेटा। KINETIC THEORY OF GASES में सबसे पहले पोस्टुलेट्स की बात करते हैं, जो इंपॉर्टेंट पोस्टुलेट्स हैं उसकी बात करते हैं। इंपॉर्टेंट जो इसके अजम्पशंस हैं, जो KINETIC THEORY OF GASES के जो इंपॉर्टेंट अजम्पशंस हैं जिनको मान के ये पूरी थ्योरी को स्थापित किया गया है, सबसे पहले उन अजम्पशंस की बात करते हैं। चलो, gas is made up of atoms and molecules. सभी को पता है भैया गैस किसकी बनी है, एटम्स और मॉलिक्यूल्स की बनी है। Next, molecules of same gases are identical in all respects, mass, shape, size. Mass, shape, size. तो ऑक्सीजन के जो मॉलिक्यूल्स होंगे वो सारे मॉलिक्यूल्स एक जैसे दिखेंगे, एक जैसा वेट करेंगे और एक जैसा उनका साइज होगा। हाइड्रोजन के जो मॉलिक्यूल्स होंगे सब एक जैसे होंगे। So molecules of the same gases are identical in all respects. Next, molecules are constantly in random motion along straight line. In random motion along straight line, ये इंपॉर्टेंट बात है। KINETIC THEORY OF GASES मॉलिक्यूल्स के सिर्फ और सिर्फ ट्रांसलेटरी मोशन को कंसिडर करता है। ये जरा ध्यान से सुनना। इसके पहले मैंने आपको पिछले टर्न पे जब गैस मॉलिक्यूल्स का मोशन बताया था तो मैंने बताया था ट्रांसलेटरी मोशन हो सकता है, रोटेटरी मोशन हो सकता है, वाइब्रेटरी मोशन होता है, पर नहीं, kinetic theory of gas rotational motion को, वाइब्रेशनल मोशन को, इन सबको कंसिडर नहीं करती। काइनेटिक थ्योरी ऑफ गैस ये अज्यूम करती है that molecules are constantly in random motion along straight line only. सिर्फ स्ट्रेट लाइन मोशन को कंसिडर करती है, सिर्फ ट्रांसलेटरी मोशन को। ये अपने पास एक मॉलिक्यूल है, ये इधर मूव कर रहा है, दूसरा मॉलिक्यूल है इधर मूव कर रहा है, तीसरा मॉलिक्यूल इधर मूव कर रहा है, चौथा मॉलिक्यूल इधर मूव कर रहा। सिर्फ किसको कंसिडर कर रही है? Only only translation motion. Kinetic theory of gas अलग खेल खेल रही है यार। इसके पहले हमने पढ़ा था कि भैया मॉलिक्यूल्स की डिग्री ऑफ फ्रीडम पढ़ लेते हम लोग, तीन होती थी ट्रांसलेशन डिग्री ऑफ फ्रीडम, फिर rotational degree of freedom diatomic gas में दो होती थी और पॉलीएटॉमिक में तीन होती थी, है ना, और प्लस दो वाइब्रेशन भी सब में आ सकती थी हायर टेम्परेचर में। काइनेटिक थ्योरी ऑफ गैस कहती है ये सब कुछ नहीं होता, ये सब सब फर्जी बातें हैं। वो कहती है सिर्फ कौन सा मोशन करते हैं गैस मॉलिक्यूल, सिर्फ ट्रांसलेटरी मोशन। यानी ध्यान देना, काइनेटिक थ्योरी ऑफ गैस के हिसाब से एफ की वैल्यू क्या होगी, डिग्री ऑफ फ्रीडम की वैल्यू क्या होगी, बताएं बताएं बनाएं। काइनेटिक थ्योरी ऑफ गैस के हिसाब से डिग्री ऑफ फ्रीडम की क्या वैल्यू होगी, चाहे मोनोएटॉमिक हो, चाहे डायएटॉमिक हो, चाहे पॉलीएटॉमिक हो, क्या होगी डिग्री ऑफ फ्रीडम की वैल्यू? कुछ बच्चे वन बोल रहे हैं, इतना भी बेवकूफी मत करो यार, वन कैसे होगी? सही आंसर तो वन थोड़ी ना होगी। ट्रांसलेटरी मोशन तो तीन तरह से हो सकते हैं, तीन, राइट। तो काइनेटिक थ्योरी ऑफ गैस के हिसाब से डिग्री ऑफ फ्रीडम की वैल्यू, एफ की वैल्यू थ्री, किसके लिए? मोनोएटॉमिक, डायएटॉमिक, पॉलीएटॉमिक सबके लिए, क्योंकि ये रोटेटरी मोशन, वाइब्रेटरी मोशन को कंसिडर नहीं करती है ये थ्योरी। ये थ्योरी सिर्फ ट्रांसलेटरी मोशन कंसिडर करती है। ये बोलती है no rotational and no vibration, इनको पूरी तरह से निग्लेक्ट करती है ये थ्योरी। आप कहोगे सर कैसे करती है? अजम्पशन है भैया, अपनी अपनी थ्योरी, अपनी अपनी, सबने पोथा लिखा है सबने अपना अपना, है ना। लोग अपना होता नहीं, अपनी डायरी लिखते हैं, अपनी डायरी लिखा है। इन्होंने कहा है कि भैया कि जो गैस के मॉलिक्यूल्स हैं सिर्फ कौन सा मोशन करते हैं, रैंडम मोशन स्ट्रेट लाइन का, ना ही वो रोटेट कर रहे हैं ना ही वो वाइब्रेट कर रहे हैं। तो डिग्री ऑफ फ्रीडम तीन, चाहे मोनोएटॉमिक, चाहे डायाएटॉमिक, चाहे polyatomic, according to kinetic theory. Clear है? चलो next, all the collisions of gas molecules among themselves and wall of container is elastic in nature. ये बोल रहे हैं कि गैस के मॉलिक्यूल्स जुम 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 जो रैंडम मोशन हो रहा है, ये जितने भी कोलिजन हो रहे हैं गैस के मॉलिक्यूल्स के आपस में होंगे, जिस कंटेनर में रखे हैं उसकी दीवार से जाके लड़ेंगे। जितने भी कोलिजन है सबके सब कैसे हैं, इलास्टिक इन नेचर। बेटा मैं आपको कोलिजन बता चुका हूं, इलास्टिक कोलिजन के अंदर क्या होता है बेटा, initial momentum of system is equals to final momentum of system. और दूसरी चीज, काइनेटिक एनर्जी इनिशियल होती है, वही काइनेटिक एनर्जी फाइनल होती है। मोमेंटम तो पूरे रास्ते सेम रहता है, जो शुरुआत में है वही बीच में है वही लास्ट में है। और काइनेटिक एनर्जी क्या थी, शुरू में ज्यादा होती है, बीच में कम होती है, लास्ट में वापस सेम हो जाती है, बीच में एक जगह कम भी होती है। So momentum remains conserved throughout, but kinetic energy initial is equals to kinetic energy final. ठीक है, ये हुआ। नेक्स्ट बात करते हैं बेटा, द प्रेशर ऑफ गैस। अब गैस प्रेशर क्यों लगाती है? आपने गैस का प्रेशर देखा, PV is equals to nRT में P क्या होता है, प्रेशर। तो गैस का प्रेशर होता क्यों है? प्रेशर मतलब क्या होता है sir, force per unit area. तो गैस प्रेशर कैसे निकालती है, है ना? The pressure of the gas is due to the collision of molecules with the wall of container. मान लो ये एक कंटेनर है बच्चा, और मान लो इसके अंदर ये मॉलिक्यूल है, ये मॉलिक्यूल जाके वॉल को यूं हिट करेगा, कोलाइड तो करेगा ही, है ना, ठीक है। ये मान लो कंटेनर है, कंटेनर में ढेर सारे मॉलिक्यूल्स, मॉलिक्यूल जुम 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 जुम, और जाके वॉल पे मारा पड़ाक। जैसे ही वॉल मारा पड़ाक से मारा तो क्या लगाया वॉल के ऊपर, फोर्स लगाई, है ना, इसने जाके मारा पटाख, जैसे ही मारा लगाई force, this force per unit area is the pressure. यानी गैस का प्रेशर किस वजह से है? The pressure of gas is due to collision of molecules with the walls of container. ये क्या बोल रहे हैं कि गैस का प्रेशर सिर्फ एक चीज की वजह से है, किसकी वजह से? Due to collision of molecules with walls of container. इसका मतलब pressure is directly proportional to number of collision of molecules per unit area. जितने ज्यादा कोलिजन होंगे प्रेशर ऑफ गैस उतना ज्यादा होगा। गैस का प्रेशर हम कैसे मेजर करते हैं? By the number of collision with the walls of container. Container की वॉल से जितने ज्यादा कोलिजन होंगे गैस का प्रेशर उतना ज्यादा मेजर होगा। क्लियर है? कौन बोल रहा है ये? काइनेटिक थ्योरी ऑफ गैस हम नहीं बोल रहे हैं, ये केटीजी हमसे बोल रहा है। काइनेटिक थ्योरी ऑफ गैस हमसे ये कह रहा है कि गैस के मॉलिक्यूल्स का प्रेशर क्यों होता है? Because of the collision with the walls of container. Next बेटा, the kinetic energy of gas depends only and only upon temperature, absolute temperature, doesn't depend on nature of gas. ये आप पहले भी जानते हो कि गैस की जो इंटरनल एनर्जी होती है वो कहां से आती है? काइनेटिक एनर्जी से। और काइनेटिक एनर्जी किस पे डिपेंड करती है? सिर्फ और सिर्फ टेम्परेचर पे। ये आप पहले भी पढ़ चुके हो कि जो काइनेटिक एनर्जी होती है एक आइडियल गैस की, है ना, वो बेटा किस पे डिपेंड करती है? सिर्फ और सिर्फ टेम्परेचर पे। और टेम्परेचर भी किस में होना चाहिए बेटा? इन केल्विन, है ना, directly proportional to absolute temperature. तो ये तो आप पहले भी पढ़ चुके हो मेरे से, थर्मोडायनेमिक्स के अंदर भी ये बात मैंने बताई थी कि kinetic energy of gas depends only and only, देखो यहां पे लिखा है बड़ा स्पेसिफिक लिखा है, kinetic energy of gas depends only and only upon temperature, directly proportional होती है टेम्परेचर के। सोचो मैं गैस का टेम्परेचर जीरो कर दूं, जीरो केल्विन है ना, इसको आप एब्सोल्यूट जीरो भी बोलते हो शायद, जीरो केल्विन, एब्सोल्यूट जीरो। अब बताओ काइनेटिक एनर्जी कितनी हो जाएगी? जीरो। एब्सोल्यूट जीरो पे काइनेटिक एनर्जी भी कितनी हो जाएगी? Zero. Yes, kinetic energy zero का मतलब, मतलब गैस के मॉलिक्यूल्स की वेलोसिटी जीरो, मतलब गैस के मॉलिक्यूल्स मूव करना बंद कर देंगे, molecular motion will stop at absolute zero temperature. ये केटीजी हमसे बोलती है। काइनेटिक थ्योरी ऑफ गैस नाम ही क्या है, काइनेटिक थ्योरी ऑफ गैस, सब कुछ किस पे डिपेंड कर रहा है? टेम्परेचर पे। जो काइनेटिक एनर्जी किस पे डिपेंड कर रही है? टेम्परेचर पे। अगर टेम्परेचर जीरो केल्विन कर दिया तो काइनेटिक एनर्जी जीरो, और काइनेटिक एनर्जी जीरो का मतलब क्या हुआ? मॉलिक्यूलर मोशन सीजेस। एक बच्चे ने लिखा भी, एकदम यही लाइन लिखी है, मॉलिक्यूलर मोशन क्या हो जाएगा? स्टॉप हो जाएगा, वेलोसिटी जीरो हो जाएगी। नेक्स्ट बेटा, नेक्स्ट क्या है, इसको चलो आगे देख लेंगे। मॉलिक्यूलर मोशन स्टॉप्स। नेक्स्ट क्या है? The actual volume of gas molecules is negligible when compared to volume occupied by gas. अब ये क्या चीज है? The actual volume of molecules, मतलब जो मॉलिक्यूल्स का वॉल्यूम है वो जीरो है as compared to volume occupied by gas. दोनों चीजें अलग-अलग हैं बेटा। मान लो मैं इस रूम में गैस के 100 मॉलिक्यूल्स ले आऊं और उसको यहां पे छोड़ दूं, तो वो 100 मॉलिक्यूल्स क्या इतने एरिया में रहेंगे, क्या इतने वॉल्यूम में रहेंगे? नहीं, वो पूरे रूम में फैल जाएंगे। और फिर रूम का वॉल्यूम क्या बन जाएगा? वॉल्यूम ऑफ गैस बन जाएगा। वॉल्यूम ऑफ गैस क्या होता है? Volume of gas is equal to the volume of container जिसमें गैस रखी हो। ये बोल रहे हैं the actual volume of gas molecules, gas के मॉलिक्यूल का खुद का वॉल्यूम। भाई गैस का मॉलिक्यूल क्या है? स्फीयर। उस स्फीयर का खुद का वॉल्यूम जीरो है as compare to the volume occupied by gas. इसको ऐसे समझो, मान लो ये अपने पास एक कंटेनर है, इसके अंदर मैंने कुछ गैस के मॉलिक्यूल्स डाले, तो वो मॉलिक्यूल्स क्या होंगे? सारे कोनों में चले जाएंगे, है ना, पूरा जगह ऑक्यूपाई कर लेंगे, कोनों में जाएंगे, इधर जाएंगे, उधर जाएंगे, स्प्रेड हो जाएंगे पूरे वॉल्यूम में। This is what, this is the volume occupied by gas, this is volume occupied by gas, है ना। अब ये क्या बोल रहे हैं कि वॉल्यूम ऑक्यूपाइड बाय गैस तो बहुत बड़ा होता है, but the actual volume of gas molecules, अगर इन सारे मॉलिक्यूल्स को मैं पास लाके एक जगह पे इकट्ठा करूं, इन सारे मॉलिक्यूल्स को पास लाके मैंने एक जगह पे इकट्ठा किया यूं, ये तो ये ये क्या है बेटा, ये है एक्चुअल वॉल्यूम, ये एक्चुअल वॉल्यूम ऑफ मॉलिक्यूल्स, ये क्या होगा बेटा, जीरो। बात समझ, बहुत कम है, नेग्लिजिबल, नेग्लिजिबल करीब करीब जीरो। बात समझ में आ रही है क्या बता रहा हूं? ये क्या है, वॉल्यूम ऑक्यूपाइड बाय गैस। ये डिफरेंट चीज है कि गैस के मॉलिक्यूल्स ने कितना वॉल्यूम ऑक्यूपाई कर लिया, कहां कहां फैल गए वो। रूम में गैस के मॉलिक्यूल्स लेके आओ, चारों कोने में फैल गया, पूरा वॉल्यूम ऑक्यूपाई कर लिया। बट एक्चुअल में उस मॉलिक्यूल का वॉल्यूम क्या है, कुछ नहीं, छोटा सा तो है। सारे मॉलिक्यूल्स को साथ में लिया मैंने, सारे मॉलिक्यूल्स को साथ में लिया, इतने मेरे चुटकी में आ गए। ऐसे चुटकी भर नहीं बोलते हैं, एक चुटकी सिंदूर की कीमत तुम क्या जानो रमेश बाबू, है ना। तो उस चुटकी के अंदर सारे मॉलिक्यूल, भाई मॉलिक्यूल्स तो इतने छोटे छोटे होते हैं। इस रूम के अंदर गैस के मॉलिक्यूल्स बिखरे पड़े हैं। मैंने कहा अच्छा इन मॉलिक्यूल्स का एक्चुअल वॉल्यूम क्या है, मैंने सारे मॉलिक्यूल्स को समेटा, इतने अंदर आ गए। यानी गैस के मॉलिक्यूल्स का एक्चुअल वॉल्यूम क्या होता है, जीरो, बट वॉल्यूम ऑक्यूपाइड बहुत ज्यादा होता है। क्लियर हुई बात? क्लियर हुई बात? क्लियर है बात ये? क्लियर है कि गैस के वॉल्यूम का जो एक्चुअल वॉल्यूम है वो बहुत कम है और volume occupied by gas molecules बहुत ज्यादा है। क्लियर? चलो next, there is no intermolecular force of attraction among molecules. ये मैंने आपको पहले ही बताया था, जो आइडियल गैस होती है बेटा, उसके मॉलिक्यूल्स के बीच में कोई इंटरमॉलिक्यूलर फोर्स ऑफ अट्रैक्शन नहीं होता। आइडियल गैस के मॉलिक्यूल्स में कोई इंटरमॉलिक्यूलर फोर्स ऑफ अट्रैक्शन नहीं, तभी पोटेंशियल एनर्जी नहीं होती थी, तभी इंटरनल एनर्जी सिर्फ किससे बनती थी, सिर्फ काइनेटिक एनर्जी। भाई इंटरनल एनर्जी के अंदर दो चीज होनी चाहिए, काइनेटिक एनर्जी और potential energy. But potential energy नहीं लेते थे, क्यों नहीं लेते थे? क्योंकि कोई इंटरमॉलिक्यूलर फोर्स ऑफ अट्रैक्शन नहीं होती। ठीक है, there is no intermolecular force of attraction. Gravity is neglected, gas का मॉलिक्यूल इतना छोटा है कि उसके ऊपर ग्रेविटी का कोई इफेक्ट नहीं लगता है। Next, molecules of gas are tiny rigid spheres of negligible volume. ये मैंने बता ही दिया कि मॉलिक्यूल्स ऑफ गैस क्या हैं, टाइनी, बहुत छोटे हैं, वेरी स्मॉल, है ना, tiny rigid spheres of negligible volume. Gas के मॉलिक्यूल का खुद का कोई वॉल्यूम नहीं है, हाँ, पर वो ऑक्यूपाई करते हैं बहुत सारा वॉल्यूम। कैसे ऑक्यूपाई करते हैं? चार मॉलिक्यूल लेके आया, इत्तू इत्तू बड़े से, इत्तू इत्तू बड़े चार मॉलिक्यूल लाया, पूरे रूम में स्प्रेड हो गए, तो ऑक्यूपाई तो कर लिया बहुत वॉल्यूम, है ना, बट एक्चुअल वॉल्यूम उनका क्या है, बहुत कम है, negligible volume. Next, at absolute zero molecular motion stop. तो ये भी मैं बता चुका हूं कि एट एब्सोल्यूट जीरो मतलब जब टेम्परेचर क्या हो, जीरो केल्विन, उस टाइम काइनेटिक एनर्जी क्या हो जाएगी, जीरो हो जाएगी, और मॉलिक्यूलर मोशन क्या हो जाएगा, स्टॉप। तो बेटा ये जो सारे आपको पोस्टुलेट्स बताए ये आपको याद रखने होंगे, पोस्टुलेट्स के ऊपर से भी सवाल आते हैं। क्लियर? आगे बढ़ें, चलो नेक्स्ट, काइनेटिक गैस इक्वेशन। अब काइनेटिक गैस इक्वेशन की हम लोग डेरिवेशन यहाँ पे नहीं कर रहे हैं, ठीक है, यहाँ पे हम लोग इसकी पूरी कंप्लीट डेरिवेशन नहीं करेंगे। जिसको डेरिवेशन समझना है वो पुराने वीडियोस देख सकता है, वहां मैंने पूरी डेरिवेशन कराई है। आप यूट्यूब पे सर्च करना kinetic theory of gases physics wallah। यहाँ पे हम लोग डेरिवेशन नहीं लेंगे, यहाँ वो चीजें पढ़ते हैं जो नीट में ज्यादा पूछी जाती हैं, सवाल करेंगे, कहानी समझेंगे, डेरिवेशन पे नहीं जाएंगे। चलो काइनेटिक गैस इक्वेशन क्या है बेटा, ध्यान से देखें। What is kinetic gas equation? P pressure is equals to one by three M N U R M S का स्क्वायर बटे V। P is equals to one by three M N U R M S का स्क्वायर अपॉन V। अब डिफरेंट टर्म्स की मीनिंग बता देता हूं बेटा। P stands for pressure here, pressure of gas, ठीक है, P stands for pressure of gas, ठीक है। M stands for mass of one molecule of gas, ठीक है। N stands for number of molecules of gas, ठीक है। URMS, पहले V की बात करते हैं, V stands for volume of gas. URMS शायद आप लोग जानते हो, URMS ये सब आपने पढ़ रखा होगा। URMS stands for root mean square velocity of gas molecule. इसके बारे में आगे बेटा बात करेंगे।
ठीक है, इसके बारे में आगे हम लोग डिटेल में पढ़ेंगे। अभी क्या पढ़ना है आपको? P is equals to one by three M N U R M S का स्क्वायर बटे V। ये है kinetic gas equation. Kinetic gas equation P is equals to one by three M N U R M S का स्क्वायर बटे V। M क्या है बेटा? Mass of one molecule. N क्या है? Number of molecules. V क्या है? Volume of gas. P क्या है? Pressure of gas. URMS क्या है? Root mean square velocity of gas molecule. बेटा ये प्रेशर ऑफ गैस किस चीज की वजह से है? प्रेशर ऑफ गैस किस चीज की वजह से है? Due to the collision of molecules with the wall of container. Clear है? क्लियर है? चलो आगे बढ़ते हैं। P is equals to, ये याद रहना चाहिए बेटा आपको, P is equals to one by three M N U R M S का स्क्वायर बटे V। आगे बढ़ते हैं बेटा, P is equals to बोलो one by three M N U R M S का स्क्वायर बटे V लिख लिया। बात करते हैं वन मोल ऑफ गैस की, ठीक है। Let's talk about one mole of gas. For one mole of gas, बेटा एक मोल ऑफ गैस में कितने मॉलिक्यूल्स होंगे? एवोगैड्रो नंबर। एन क्या है? एन क्या है? Number of molecules. N क्या है? Number of molecules. तो एक मोल के अंदर बेटा कितने मॉलिक्यूल्स होंगे? एवोगैड्रो नंबर ऑफ मॉलिक्यूल्स होंगे। So P is equals to one by three M, N की जगह Avogadro number of molecules U R M S का स्क्वायर बटे V लिख सकते हैं। बेटा M into Avogadro number ये क्या बन जाएगा? Molar mass. Mass of one molecule into number of molecules in one mole, ये क्या बन गया? Molar mass. P is equals to one by three molar mass U R M S का स्क्वायर बटे V, है ना। Mass of one molecule into number of molecules in one mole, ये क्या हो गया? मोलर मास, है ना। आगे देखो बेटा, P V is equals to one by three M into U R M S का स्क्वायर। एक काम करते हैं बेटा, यहां टू से मल्टीप्लाई टू से divide. P V is equals to one by three, two से मल्टीप्लाई किया और टू से divide, one by two M into U R M S का स्क्वायर। बेटा ये क्या बन गया? ये क्या बन गया?
ये क्या बन गया? यू को म्यू के जैसा क्यों लिखते हो, आदत है मेरी ऐसे लिख जाने की। ये क्या बन गया बेटा, ये क्या चीज बन गई? काइनेटिक एनर्जी किसकी? एक मॉलिक्यूल की। किसकी काइनेटिक एनर्जी? काइनेटिक एनर्जी तो बन गई बेटा, पर ये किसकी काइनेटिक एनर्जी ये बताओ। एक मॉलिक्यूल की है, किसकी काइनेटिक एनर्जी है? एक मॉलिक्यूल की। ये किसका मास है बेटा? एक मॉलिक्यूल का मास है ये, गैस की तो है। ये किसका मास है? एक मॉलिक्यूल का मास है क्या? एक मोल का मास है। तो ये काइनेटिक एनर्जी किसकी हुई? वन मोल ऑफ गैस की हुई, एक मॉलिक्यूल की नहीं, एक मोल। ये मास किसका लिया आपने? मोलर मास, एक मोल का, है ना। So PV is equals to two by three kinetic energy किसकी बेटा? वन मोल की, है ना। So kinetic energy of one mole, kinetic energy of one mole three by two P into V. Kinetic energy of one mole three by two P into V. Kinetic energy of one mole three by two P into V. Kinetic energy of one mole three by two P into V. यहां तक क्लियर है? सबसे पहले आपको क्या याद रखना चाहिए बेटा? ये याद होना चाहिए, P is equals to one by three M mass of one molecule, N number of molecules, URMS root mean square velocity of gas molecules, V volume, P pressure. P is equals to one by three M N U R M S का स्क्वायर बटे V। फिर क्या याद करना है? Kinetic energy of one mole is three by two P V. ये सब याद करने की कोई जरूरत नहीं है, मैंने बता दिया भले ही। एक याद रखो, P is equals to one by three M N U R M S का स्क्वायर बटे V, और दूसरा kinetic energy of one mole three by two P V, ये याद रखना है। इसको आगे बढ़ाते हैं बेटा, जरा देखें, kinetic energy of one mole कितनी आई है आपकी? Three by two P V. बेटा अगर एक मोल की हम बात करें, एक मोल के लिए PV is equals to NRT में एन की वैल्यू वन हो जाएगी, PV is equals to RT, तो पीवी की जगह अपन आरटी भी चिपका सकते हैं। So kinetic energy of one mole कितना हो जाएगा? थ्री बाई टू पीवी की जगह आरटी, तो ये भी ठीक है, ये भी याद रख सकते हैं।
Kinetic energy of one mole three by two R T. अब चाहे three by two R T बोले चाहे थ्री बाई टू पीवी बोले बेटा, PV is equals to R T होता है। यहां से दिख रहा है काइनेटिक एनर्जी गैस की किस पे डिपेंड करती है, सिर्फ और सिर्फ टेम्परेचर पे। दिख गई ये बात, काइनेटिक एनर्जी गैस की directly proportional to absolute temperature. बेटा ये एक मोल की बात थी, अभी मैं एन मोल्स की बात करूं, फॉर एन मोल्स बेटा इसी में एन लग जाएगा, three by two N R T, सही है। For N moles three by two N R T हो जाएगा, बोलो सही है। एक मोल का three by two R T था, एन मोल्स का N into three by two या three by two into N R T, clear. अच्छा एक मॉलिक्यूल की बात करूं मैं तो one molecule, for one molecule बेटा ये एक मोल का था, एक मॉलिक्यूल की बात करनी है तो क्या करें, इसको डिवाइड कर दें number of molecule in one mole से, यानी एवोगैड्रो नंबर से, है ना। अगर एक मॉलिक्यूल की बात करनी है तो अपन क्या करें, काइनेटिक एनर्जी अगर आपको एक मॉलिक्यूल की चाहिए तो आप क्या करो, काइनेटिक एनर्जी जो कि एक मोल की आपके पास है इसको डिवाइड कर दो किससे, एवोगैड्रो नंबर से, डिवाइडेड बाई एन है, ये तो एक मोल मॉलिक्यूल्स की है, एक मॉलिक्यूल की क्या होगी, डिवाइड बाय एवोगैड्रो नंबर। बेटा इसको एवोगैड्रो नंबर से डिवाइड करोगे, आर बाई एन ए क्या हो जाएगा, K. So kinetic energy of one molecule, बोलो बेटा इसको जब डिवाइड करोगे एवोगैड्रो, एक मोल की है ये, एक मॉलिक्यूल क्या होगी, एन ए से डिवाइड, जब एन ए से डिवाइड करोगे आर बाई एन ए क्या बन गया, बोल्ट्जमैन कांस्टेंट। यार अपन ने तो पढ़ा था कि काइनेटिक एनर्जी एक मॉलिक्यूल की क्या होती है, F by two into K T, कुछ याद आ रहा है मुझको, तुम्हें याद आ रहा है क्या? यार अपन ने तो पिछले चैप्टर में पढ़ा था कि काइनेटिक एनर्जी एक मॉलिक्यूल की होती है F by two K T, मुझे जहां तक याद है काइनेटिक एनर्जी एक मॉलिक्यूल की क्या होती है, F by two K T होती है। यार ये एफ की वैल्यू थ्री ही क्यों ले रहे हैं, जरा याद करो, हमने तो पढ़ा था काइनेटिक एनर्जी कितनी होती है एक मॉलिक्यूल की, F by two K T होती है, और यहां ये एफ की वैल्यू क्या पुट कर रहे हैं, सिर्फ थ्री पुट कर रहे हैं। ऐसा क्यों, ऐसा क्यों, खेल समझ में आया ऐसा क्यों? जो बात मैंने पहले बताई थी वही बात आपको रियलाइज हुई होगी कि ये डिग्री ऑफ फ्रीडम को कितना मान के चलते हैं। अपन ने तो ये माना था kinetic energy of one molecule क्या होती थी, F by two K T, ये कह रहे हैं three by two K T, यानी ये एफ की वैल्यू हमेशा तीन मानते हैं।
चाहे मोनोएटॉमिक हो, चाहे डायएटॉमिक हो, चाहे पॉलीएटॉमिक हो। KINETIC THEORY OF GASES rotational motion को, वाइब्रेशनल मोशन को कंसिडर नहीं करता। एफ की वैल्यू 3, ये समझ में आई बात? भाई हमने तो ये पढ़ रखा था एफ बाई टू के टी, हमने तो ये पढ़ा था काइनेटिक एनर्जी एक मॉलिक्यूल की क्या होती है, एफ बाई टू के टी, और यहां ये एफ की वैल्यू 3 कंसिडर करते हैं। तो इसका रीजन क्या है बेटा, इसका रीजन क्या है? Only, only translational motion, only translation motion is considered. KINETIC THEORY में रोटेशनल मोशन की जगह नहीं है। KINETIC THEORY OF GASES rotational motion को, वाइब्रेशनल मोशन को कंसिडर नहीं करती, सिर्फ ट्रांसलेशन मोशन को। तो डिग्री ऑफ फ्रीडम इनके लिए हमेशा 3 रहती है। रीजन क्या है इसका, रीजन क्या है, क्यों नहीं कंसिडर करती? इन्होंने क्या बोला कि गैस के मॉलिक्यूल्स बहुत छोटे हैं, अभी तक ये सवाल आया नहीं है, ये बढ़िया सवाल बन सकता है। तो अपने दोस्त से पूछना, एक बात बताओ, पूछेगा क्या, एक बात बताओ, ये काइनेटिक एनर्जी जो होती है एक मॉलिक्यूल की, इतने पे अगर रो दे तो फिर आगे बात मत करना, फिर तो समझ जाना कि मतलब उसकी हालत अभी खराब है। वो कहेगा kinetic energy half M V square, तो फिर तो वहीं हाथ जोड़ लेना, कहना प्रभु तुम तो बहुत तेज हो, तुमसे तो हम कुछ बात नहीं करेंगे, ठीक है, चाय वाय पी के लौट आना। मान लो कोई तेज दोस्त हो, ठीक है, चतुर, उसे पूछना kinetic energy of one molecule बताओ गैस की, बोलेगा डायरेक्टली प्रोपोर्शनल टू टेम्परेचर, नहीं वैल्यू बताओ। अच्छा kinetic energy of one molecule F by two K T, कहना अच्छा एफ बाई टू के टी, कहना यार काइनेटिक थ्योरी तो कहती है कि एक मॉलिक्यूल की kinetic energy three by two K T, और काइनेटिक थ्योरी तो कहती है कि हम सारे गैसेस पे वैलिड हैं। काइनेटिक थ्योरी कहती है जितनी भी आइडियल गैस है सब पे मुझे लगाओ, पर एफ बाई टू के टी नहीं ले रही। यार काइनेटिक एनर्जी वन मॉलिक्यूल की एफ बाई टू के टी होती है, ये काइनेटिक थ्योरी पगला गई है, थ्री बाई टू के टी, यानी ये सिर्फ ट्रांसलेशन मोशन कंसिडर करती है, एफ की वैल्यू हमेशा 3। क्यों क्यों क्यों, वाई? मान लो सवाल आ गया पेपर में, मुश्किल है, बहुत कम चांस है, मान लो आ गया वाई, क्यों सिर्फ ट्रांसलेशन मोशन कंसिडर किया जाता है, वाई? एक बच्चा कह रहा है क्या रखें 3 या एफ, तो वही तो चमका रहा हूं तुमको, वही तो समझा रहा हूं।
वाई? इसलिए क्योंकि काइनेटिक थ्योरी के अकॉर्डिंग गैस के मॉलिक्यूल्स का वॉल्यूम नेग्लिजिबल है। वॉल्यूम नेग्लिजिबल हुआ तो रेडियस नेग्लिजिबल हो गया, रेडियस नेग्लिजिबल हुआ तो मोमेंट ऑफ इनर्शिया नेग्लिजिबल हो गया, I moment of inertia negligible हुआ तो काइनेटिक एनर्जी रोटेशनल वाली negligible, half I omega square, और रोटेशनल काइनेटिक एनर्जी नेग्लिजिबल तो डिग्री ऑफ फ्रीडम नेग्लिजिबल, तो वो काइनेटिक एनर्जी काउंट नहीं हुई। हाँ, हाइपोथेसिस तो है, पर हाइपोथेसिस के पीछे कुछ तो लॉजिक। वन डी मोशन क्यों? क्योंकि उन्होंने कहा मॉलिक्यूल बहुत छोटे हैं भैया, मॉलिक्यूल बहुत छोटे हैं। तुम कैसे निकालते थे, तुम रोटेशनल एनर्जी कैसे बताते थे कि ये डायटोमिक मॉलिक्यूल है? भैया मोनोएटॉमिक में तो रोटेशनल नहीं देखते थे ना, मोनोएटॉमिक तो डिग्री ऑफ फ्रीडम क्या होती थी, तीन। डायटोमिक और पॉलीएटॉमिक में खेल चालू होता तो रोटेशन का, पर यह कह रहा है चाहे डायटोमिक चाहे पॉलीएटॉमिक हमेशा थ्री बाई टू के टी, यानी डायटोमिक मॉलिक्यूल ये जो तुम ऐसे बनाते थे, काइनेटिक थ्योरी इसको अलाउ ही नहीं करती। वो कहती है इतनी जगह ही नहीं है, मॉलिक्यूल बहुत छोटा है साहब, ये क्या बना रहे हो तुम? तुम बोलते हो इसके अबाउट घूमेगा, ये इसका रेडियस होगा। वो कह रहे हैं यार क्या बकवास कर रहे हो, वॉल्यूम नेग्लिजिबल है, ये क्या रेडियस रेडियस बना रहे हो, वॉल्यूम नेग्लिजिबल है, मॉलिक्यूल का वॉल्यूम नेग्लिजिबल है, ये क्या हर बार देख रहे हो, ये सब है ही नहीं कुछ रियलिटी में। सो KINETIC THEORY OF GASES ऐसा बोल रही है कि ये सब कुछ नहीं होता, ये सब बकवास है। वो कह रही है मॉलिक्यूल इतना छोटा है उसमें कहां रेडियस रेडियस सब zero, moment of inertia zero, कह रहा है सब कुछ नहीं है, वॉल्यूम नेग्लिजिबल है भैया, radius tending to zero, moment of inertia tending to zero, kinetic energy tending to zero, खत्म, rotational kinetic energy tending to zero. तो इनके अकॉर्डिंग कोई रोटेशनल काइनेटिक एनर्जी ही नहीं है। बात क्लियर हो गई अभी? मान लो सवाल आ जाए, मान लो सवाल आ जाए तो बता पाओगे आप? क्लियर। केरला सीई 2014, देखो सारी कहानी ये सब पढ़ी हुई है अपनी। Kinetic energy of 1 mole of gas, हम लोग क्या पढ़ते थे, F by two R T, F by two R T, ये क्या बोलते हैं, एफ की वैल्यू 3 रखेंगे हमेशा, three by two R T. Kinetic energy of N mole of gas, N into F by two into R T, पढ़ रखा है बंदे, थर्मोडायनेमिक्स के अंदर नहीं पढ़ा। काइनेटिक एनर्जी एक मोल की कितनी होती है, F by two R T, यहाँ एफ की वैल्यू हमेशा 3 रहेगी, सिर्फ ट्रांसलेशन मोशन।
एन मोल्स की N into F by two into R T, यहाँ एफ की वैल्यू तीन रख दो, N into three by two into R T. Kinetic energy of one molecule F by two K T, यहाँ एफ की वैल्यू सिर्फ तीन रखनी क्योंकि सिर्फ ट्रांसलेशन मोशन कंसिडर हो, चाहे मोनोएटॉमिक डायटॉमिक चाहे पॉलीएटॉमिक। एफ की वैल्यू कितनी रख दी तीन, एफ बाई टू के टी जगह थ्री बाई टू के टी। कुछ नया है बोल, बोल कुछ नया है, क्लियर हुई कि नहीं बात? जितना पहले पढ़ा था उसी को यहां चिपकाना है। पहले आपने क्या पढ़ा था? Kinetic energy of one mole क्या थी, kinetic energy of one molecule क्या थी, एफ बाई टू के टी, यहां एफ की वैल्यू तीन, three by two K T. Kinetic energy of one mole F by two R T, F की वैल्यू तीन, three by two R T. R T की जगह पीवी चिपका ही सकते हैं यार, एक मोल की बात हो रही है, one mole, PV is equals to R T, ये भी क्लियर हो गया अपने को। आर टी की जगह पीवी चिपका सकते हैं, ये भी क्लियर है अपने को। Kinetic energy of n moles, n into F by two into R T, F की जगह तीन चिपका दे, three by two into N into R T, खत्म। तो कुछ नई चीज नहीं है। Clear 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 now, crystal clear. F की वैल्यू क्या चिपकानी है? एफ की वैल्यू तीन चिपकानी है, सारा खेल खत्म। चलो सवाल, केरला सीई 2014, which one of the following is a wrong statement in kinetic theory of gases? बताएं। The gas molecules are in random motion, the gas molecules are perfectly elastic spheres, the volume occupied by the molecule of a gas is negligible, the force of attraction between the molecules is negligible, the collision between molecule is inelastic. पता है ई यहां इन लिख दिया ना, गलत लिख दिया इन, अब उसमें थोड़ी ना गलती मानी जाएगी, अकॉर्डिंग टू होना चाहिए। Is a wrong statement according to kinetic theory of gases, according to kinetic theory of gas. तो KINETIC THEORY OF GAS हिसाब से इसमें से क्या चीज गलत है? ये है the collision between molecule is inelastic, वो तो बोलते हैं इलास्टिक होता है, है ना। चलो next, 1990, according to kinetic theory of gas is at absolute zero of temperature, बताओ at absolute zero temperature, absolute zero बेटा T is equals to zero kelvin, क्या होगा? काइनेटिक एनर्जी जीरो हो जाएगी, मॉलिक्यूलर मोशन बंद हो जाएगा, मॉलिक्यूलर मोशन स्टॉप्स। सभी को क्लियर? सी आगे बढ़े, next 2019, increase in temperature of a gas filled in a container would lead to, बताएं अगर हम टेम्परेचर बढ़ाएं तो क्या होगा? Decrease in its pressure of a gas filled in a container, of a gas filled in a container, container के अंदर बंद है, तो बेटा फिल्ड इन कंटेनर मतलब बेटा वॉल्यूम तो कांस्टेंट हो गया है ना, फिल्ड इन कंटेनर यानी कंटेनर में बंद कर दिया तो वॉल्यूम तो कांस्टेंट हो गया है ना। PV is equals to nRT में volume constant, number of moles भी कांस्टेंट, आर भी constant, so pressure is directly proportional to temperature. तो अगर आप टेम्परेचर इंक्रीज करोगे तो प्रेशर भी क्या करना चाहिए, इंक्रीज करना चाहिए। डिक्रीज इन इट्स प्रेशर, ये तो रॉन्ग हो गया। डिक्रीज इन इंटरमोलिकुलर डिस्टेंस, अब इसके डिक्रीज इन इंटरमोलिकुलर, इसके बारे में हमें कुछ इंफॉर्मेशन है ही नहीं। Increase in its mass, mass तो नहीं बढ़ेगा। Increase in its kinetic energy, सही बात है, टेम्परेचर बढ़ाने पे काइनेटिक एनर्जी बढ़ती है, सभी को पता है, ये करेक्ट है, है ना। Filled in a container, container में फिल कर दिया, वॉल्यूम कांस्टेंट, वॉल्यूम कांस्टेंट पे नंबर ऑफ मोल्स भी कांस्टेंट अंदर भरे हुए हैं, आर भी constant, pressure directly proportional temperature, temperature बढ़ाया प्रेशर बढ़ा। क्लियर? चलो 11 का सी क्यों नहीं होगा, सी ही तुम्हारा है, कह रहा है 11 का सी क्यों नहीं होगा, सी ही तुम्हारा है बेटा, इसका डी। नेक्स्ट 1989 क्या है, at constant volume temperature is increased then, बताएं 1989, 1989 का सवाल, सोच के जवाब दें, इसका जवाब दें। At constant volume temperature is increased then, क्या रखा हमने, वॉल्यूम को कांस्टेंट रखा और क्या किया, टेम्परेचर को इंक्रीज किया। तो बेटा PV is equals to nRT, volume को कांस्टेंट किया, number of moles constant, R constant, pressure is directly proportional to temperature. बेटा ऐसी कंडीशन में यदि आप टेम्परेचर बढ़ाओगे तो क्या होगा, है ना? वॉल्यूम कांस्टेंट पे टेम्परेचर बढ़ाया, at constant volume temperature is increase, तो वॉल्यूम कांस्टेंट क्या है, ये सब कांस्टेंट, टेम्परेचर बढ़ाया तो प्रेशर बढ़ेगा। Collision of wall will be less, wrong. Number of collisions per unit time will increase, right. Pressure बढ़ेगा तो नंबर ऑफ कोलिजन बढ़ेंगे। Collision will be straight line, collision will not change. Clear? भाई प्रेशर इंक्रीज होगा, प्रेशर का मतलब ही क्या है, प्रेशर क्या होता है, pressure is due to the collision of gas molecules with the walls of container. तो प्रेशर इंक्रीज कर रहा है मतलब नंबर ऑफ कोलिजन इंक्रीज कर रहे हैं। क्लियर है सभी को? B B B B, volume constant, temperature बढ़ाया, प्रेशर डायरेक्टली प्रेशर बढ़ा, प्रेशर बढ़ा मतलब नंबर ऑफ कोलिजन्स बढ़े। Next, kinetic energy per unit volume is E, the pressure exerted by the gas is given by. Try करें इसको बताएं, इसको बताएं, खुद से ट्राई करें ये वाला।
ये वाला खुद से बताएं, ये खुद से बताएं। Kinetic energy per unit volume is E, the pressure exerted by the gas. बेटा काइनेटिक एनर्जी और प्रेशर का कोई relation? Kinetic energy of 1 mole, right? Kinetic energy per unit volume, तो वॉल्यूम से डिवाइड कर देते हैं। Kinetic energy per unit volume की वैल्यू क्या दे रहे हैं? E. The pressure exerted by the gas is clear? B. Kinetic energy per unit volume की वैल्यू कितनी दी है? E. तो kinetic energy per unit volume E रख दिया, is equals three by two P, P is two by three E. Clear? B नहीं बेटा, सॉरी सी नहीं बेटा, बी होगा। हाँ एक बच्चा सी बोला, बी तो सही है। Kinetic energy per unit volume E, यहाँ three by two P, P is two by three E. Clear है? Next, relation between pressure and energy, बेटा पर यूनिट वॉल्यूम होगा यहाँ, energy per unit volume, relation between pressure and energy per unit volume of a gas is, relation between 1991 का सवाल, 1991 का सवाल क्या है? Relation between pressure and energy of a gas, energy per unit volume of a gas, बताएं। वही पिछला वाला सवाल है बेटा, है ना। Kinetic energy is equals to three by two P V, kinetic energy per unit volume three by two P, इसकी value E, two by three E. Clear सभी को? Same clear. Next, if the same temperature, if at the same temperature and pressure, the densities of diatomic, two diatomic gases are D1 and D2, the ratio of mean kinetic energy per molecule of gases will be, बताएं। If at the same temperature, temperature क्या है बेटा? Same है, और pressure भी क्या है? Same है। The densities of two diatomic gases are D1 and D2 respectively. The ratio of mean kinetic energy per molecule of gases, तो क्या पूछ रहा है? The ratio of mean kinetic energy per molecule, बेटा kinetic energy per molecule कितना होगा?
Kinetic energy per molecule यानी वन मॉलिक्यूल की कितनी होगी, थ्री बाई टू के टी। तो बेटा इसका तो डेंसिटी से कुछ लेना ही देना नहीं है, इसका तो सिर्फ टेम्परेचर से लेना देना है। दोनों का टेम्परेचर सेम है बेटा, <clears throat> तो काइनेटिक एनर्जी भी सेम हो जाएगी, तो रेशियो क्या हो जाएगा, वन इज टू वन। सभी को क्लियर है? ए ए ए ए ए, सभी को क्लियर। दोनों का टेम्परेचर क्या है, सेम है। Ratio of mean kinetic energy per molecule, तो एक मॉलिक्यूल की काइनेटिक एनर्जी क्या होगी, थ्री बाई टू के टी। सिर्फ टेम्परेचर पे डिपेंड कर रही है, टेम्परेचर दोनों का सेम। यहाँ पे ये था click, if at the same temperature, यहीं खत्म है सवाल। Next, pressure of an ideal gas is increased by keeping temperature constant, what is the effect on kinetic energy of molecules? <clears throat> अब बताएं, pressure of an ideal gas is increased, pressure को इंक्रीज किया by keeping temperature constant, what is the effect on kinetic energy? बेटा kinetic energy is equals to क्या, अगर एक मॉलिक्यूल की पूछिए of molecules, kinetic energy of one molecule क्या होगा, थ्री बाई टू के टी। बेटा टेम्परेचर कांस्टेंट है तो काइनेटिक एनर्जी क्या रहेगी, कांस्टेंट, सी नो चेंज। अब कई लोग इंक्रीज सोच रहे हैं, चलो कई लोग के दिमाग में ये चल रहा है, है ना, जो गलत सोच है उस पर बात करते हैं। कई लोग कह रहे हैं यार काइनेटिक एनर्जी जो होती है, अगर बात कर लें एक मोल ऑफ मॉलिक्यूल की, कोई दिक्कत नहीं है, तो थ्री बाई टू पी वी। अब सर प्रेशर बढ़ेगा तो काइनेटिक एनर्जी बढ़ेगी। अरे गधा, टेम्परेचर कांस्टेंट है, प्रेशर बढ़ेगा तो वॉल्यूम घटेगा नहीं। At constant temperature pressure is inversely proportional to volume, BOYLE'S LAW, PV is equals to constant रहेगा कि नहीं? पीवी की वैल्यू कांस्टेंट रहेगी तो काइनेटिक एनर्जी कांस्टेंट रहेगा। हाय राम, अब बात समझ में आई। अगर इस फॉर्मूले से जाते हैं हम लोग थ्री बाई टू पीवी से, मान लो अपन थ्री बाई टू पीवी लगा देते हैं, आरटी वाला छोड़ देते हैं, थ्री बाई टू पीवी से चले गए, तो भैया at constant temperature pressure is inversely proportional to volume, और पीवी का प्रोडक्ट क्या आ जाएगा, कांस्टेंट, तो ये तो कांस्टेंट हो गया ना, प्रेशर बढ़ेगा तो वॉल्यूम घटेगा। अरे राम, चले आगे बढ़े, यस। नेक्स्ट आरएमएस वेलोसिटी, अब बात करने जा रहे हैं अपन आरएमएस वेलोसिटी की। आरएमएस वेलोसिटी क्या होती है, अपन ने देखा था ना, अपन ने देखा था काइनेटिक गैस इक्वेशन क्या लिखी थी अपन ने, अपन ने काइनेटिक गैस इक्वेशन क्या लिखी थी, काइनेटिक गैस इक्वेशन क्या लिखी थी अपन ने? P is equals to one by three M mass of one molecule, N number of molecule, U R M S का स्क्वायर बटे V, है ना। यहाँ यू आर एम एस क्या था? रूट मीन स्क्वायर वेलोसिटी। अब हम इसकी बात करने जा रहे हैं। R M S stands for root, M stands for mean, S stands for square. Root mean square velocity, ठीक है, इसको उल्टा पढ़ा करो हमेशा, रूट मीन स्क्वायर वेलोसिटी, ठीक है। क्वेश्चन में मॉलिक्यूल्स लिखा है तो ले लेना मॉलिक्यूल्स, कितना गधा है इसमें, एन से मल्टीप्लाई कर दे नंबर ऑफ मॉलिक्यूल से, क्या ही फर्क पड़ेगा। मैंने एक मोल की दिखा दी, एक मोल में ढेरों मॉलिक्यूल्स होते हैं। कह रहा क्वेश्चन में मॉलिक्यूल लिखा है सर, काइनेटिक एनर्जी, तो एक मोल में तो भैया एवोगैड्रो नंबर ऑफ मॉलिक्यूल्स हो गया ना, मॉलिक्यूल्स की बात। वापस आओ, हाँ, रूट मीन स्क्वायर, इसको उल्टा पकड़ेंगे। मान लो बेटा मेरे पास एक ये मॉलिक्यूल है और इसकी वेलोसिटी v1 है, ये एक मॉलिक्यूल है, इसकी वेलोसिटी v2 है, ये तीसरा मॉलिक्यूल है, इसकी वेलोसिटी v3 है, ये चौथा मॉलिक्यूल है, इसकी वेलोसिटी v4 है, ये कोई nth molecule है, इसकी वेलोसिटी vn है। तो आपके पास n तरह के मॉलिक्यूल्स हैं और सबकी अलग-अलग तरह की कुछ वेलोसिटी है। अब हमें पता करना है what is root mean square velocity. तो बेटा सिंपल है, पहले आप स्क्वायर करो, फिर मीन करो, फिर रूट करो। पहले आप स्क्वायर करो, इन सबका स्क्वायर कर दो, v1 का स्क्वायर प्लस v2 का स्क्वायर प्लस v3 का स्क्वायर प्लस v4 का square plus dash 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 vn का स्क्वायर। सबसे पहले क्या करो, स्क्वायर, देखो ऐसे चलना है। सबसे पहले क्या करेंगे, स्क्वायर। स्क्वायर के बाद क्या करो, मीन करो। मीन क्या होता है बेटा, एवरेज। तो स्क्वायर का एवरेज निकाल दो, कितनी वैल्यूज हैं, n डिवाइड बाई n। तो पहले आपने सबका स्क्वायर करके ऐड किया, फिर स्क्वायर करके पहले सबका स्क्वायर किया, फिर मीन निकाला बेटा। मीन क्या होता है स्क्वायर का, मीन क्या होता है, एवरेज, है ना। फिर आपने स्क्वायर का ऐड करके एवरेज निकाला, देन बेटा आप लास्ट में रूट लगा दो, लास्ट में इसके ऊपर रूट लगा दो। ये इसको बोलते हैं हम लोग बेटा V R M S, root mean square velocity. Clear? Root mean square velocity, V R M S, V R M S, root mean square velocity. पहले क्या करेंगे हम लोग, पहले हम लोग स्क्वायर करेंगे, उसके बाद मीन लेंगे, उसके बाद रूट लगाएंगे। क्लियर?
आओ देखते हैं सवाल। The speeds of five molecules of a gas in arbitrary units are as follows. The speed of five molecules, पांच मॉलिक्यूल्स की स्पीड दी है, two three four five six. The root mean square speed for these molecules, हमें क्या निकालनी है? Root mean square speed for these molecules, RMS निकालनी है हमको। क्या क्या दी है? दो तीन चार पांच, हमें वी आर एम एस चाहिए। बेटा पहले क्या करो, स्क्वायर कर दो, तो टू का स्क्वायर प्लस थ्री का स्क्वायर प्लस फोर का स्क्वायर प्लस फाइव का स्क्वायर प्लस सिक्स का स्क्वायर। फिर क्या करो, स्क्वायर के बाद मीन कर दो, कितनी वैल्यूज हैं? पांच वैल्यूज हैं, स्क्वायर मीन फिर रूट कर दो। क्लियर है? <clears throat> पहले स्क्वायर फिर मीन फिर रूट। तो पहले मैंने स्क्वायर किया, टू का स्क्वायर, थ्री का स्क्वायर, फोर का स्क्वायर, फाइव का स्क्वायर, फिर क्या किया उसका मीन किया पांच से डिवाइड, फिर रूट लगा दिया। तो बेटा कितना हो जाएगा, अंडर रूट टू का स्क्वायर हो गया फोर, थ्री का स्क्वायर नाइन, सोलह, पच्चीस और छत्तीस डिवाइड बाई पांच। तो बेटा कितना हो जाएगा, अंडर रूट छः पाँच ग्यारह छः सत्रह नौ छब्बीस चार तीस, तीन गया हासिल, तीन तीन छः दो आठ एक नौ, नब्बे बटे पाँच। तो बेटा कितना हो जाएगा, रूट एटीन। बेटा रूट एटीन की वैल्यू कितनी होगी, टू पॉइंट नाइन वन नहीं हो सकती, थ्री पॉइंट फाइव टू नहीं हो सकती, रूट सोलह की वैल्यू चार होगी, तो रूट सोलह से ज़्यादा है, तो फोर पॉइंट टू फोर अप्रॉक्स सही होगा, है ना, डी के आसपास सही है ना। <coughs> रूट सोलह की वैल्यू होती चार, तो रूट अठारह क्या होगा, चार से थोड़ा ज़्यादा, तो four point two four. Next, RMS velocity of gas molecules, है ना, ठीक है। अब हम लोग बात कर रहे हैं RMS velocity of gas molecule की। तो मान लेते हैं ये एक गैस मॉलिक्यूल है, मान लेते हैं ये एक गैस मॉलिक्यूल है, ठीक है, और इसकी वेलोसिटी है यू आर एम एस, ठीक है, ठीक है। सीधा फॉर्मूला पढ़ते हैं बल्कि कि लिखाऊं और लिखा देते हैं। अच्छा ये मान लो सीधा फॉर्मूला पढ़ते हैं, RMS velocity of gas molecules. बेटा U R M S is equals to under root three R T बटे M. U R M S is equals to under root three R T बटे M. U R M S is under root three R T बटे एम, ठीक है बेटा। अब अगर आपको ये एस आई यूनिट में चाहिए तो इधर भी सब एस आई यूनिट में रखना है ना। मान लो इसमें हम बोलो आर की वैल्यू क्या रखोगे, eight point three one four joule per mole kelvin, SI unit में रखा। टेम्परेचर बेटा केल्विन में रखो, और एम क्या है, मोलर मास, किसमें, केजी में। यहां बहुत गलती होती है, इस पे ध्यान देना, है ना, इस पे ध्यान देना, यहां गलती होती है।
Molar mass किसमें रखना है बेटा आपको? केजी में रखना है, वरना गलत हो जाएगा। और स्पीड किसमें आएगी बेटा? ये भी एसआई यूनिट में आएगी, ये आपकी किसमें आएगी? मीटर्स पर सेकेंड में आएगी। U R M S is equals to under root three R T by M. U R M S is equals to under root three R T by M. R S I unit में eight point three one four, T S I unit में केल्विन में, एम मोलर मास किसमें? केजी में रखना है बेटा molar mass. Molar mass KG में, एसआई यूनिट में, गलती नहीं करना है इसमें। ये हो गया। अब मान लो सर हमको आ, ये किसकी है? मॉलिक्यूल की, एक मॉलिक्यूल की है ना, RMS velocity of gas molecule. अच्छा मान लो मैं आ, आर की जगह, एम की जगह मास ऑफ मॉलिक्यूल रखूं, खुद ही से बताओ। चलो यू आर एम एस का दूसरा फॉर्मूला, मान लो मैं एम की जगह मास ऑफ वन मॉलिक्यूल रखना चाहूं, तब क्या होगा? अंडर रूट थ्री, अगर इसकी जगह मैं मास ऑफ वन मॉलिक्यूल रखूं एम, तो आर की जगह क्या रखूंगा, ये मैं सिखा चुका हूं, चाहो तो आप कर भी सकते हो। एम की जगह लिख लो small m, mass of one molecule into Avogadro number, R by Avogadro number क्या बन जाएगा? Boltzmann constant, so under root, समझ गए। मोलर मास की जगह लिख लो small m, mass of one molecule into Avogadro number, R by N A बन गया K, so under root three K T by M, under root three K T by M. बेटा यहां पे एम क्या हो गया? मास ऑफ वन मॉलिक्यूल, ये भी केजी में रखेंगे बेटा, ये भी किसमें रखेंगे? केजी में रखेंगे। मास ऑफ वन मॉलिक्यूल किसमें रखेंगे? केजी में रखेंगे, ठीक है। In terms of pressure and density, in terms of pressure, देखो एक तो अभी ने क्या पढ़ लिया अपन ने, अपन ने पढ़ लिया U R M S under root three R T by M. दूसरा क्या पढ़ लिया आपने? In terms of pressure and density, बेटा डेंसिटी क्या होती है? आज ही पढ़ा आपने, क्या होती है? PM by R T, right, PM by R T. अब जरा देखो U R M S is equals to under root three R T by M. यहां से देखो बेटा आर टी बाई एम की वैल्यू क्या होगी, आर टी बाई एम की वैल्यू क्या होगी? P by D, right. R T by M की वैल्यू क्या होगी? P by D.
है ना, इन टर्म्स ऑफ प्रेशर। फिर समझा दूं, यहां तक क्लियर है। यू आर एम एस क्या है? Under root three R T by M, U R M S under root three K T by M. ये एम मोलर मास के जी में और यहाँ पे एम मॉलिक्यूल का मास के जी में। अब मैं क्या बोल रहा हूं, मान लो मैं प्रेशर और डेंसिटी टर्म्स में लिखना चाहूं, in terms of pressure and density, तो बेटा डेंसिटी क्या होती है? अगर मैं आर टी बाई एम की वैल्यू निकालूं तो पी बाई डी आ जाएगा। अब जरा देखो यू आर एम एस क्या था, अंडर रूट। अब देखो आर टी बाई एम की वैल्यू क्या है, P by D. R T by M की वैल्यू क्या है, P by D. R T by M क्या होगा, पी बाई डी रख दिया। तो यू आर एम एस अपने पास यू आर एम एस के तीन फॉर्मूले हो गए, खत्म। Under root three P by D, clear. चल सवाल, at what temperature is the root mean square velocity of gaseous hydrogen molecule is equal to that of oxygen molecule at 47 degree Celsius? क्या सवाल है? At what temperature is the root mean square velocity of gaseous hydrogen? क्या बोल रहा है? यू आर एम एस किसका? हाइड्रोजन का, किसी टेम्परेचर टी पे। At what temperature is the root mean square velocity URMS of gaseous hydrogen is equal to that of oxygen molecule URMS of oxygen molecule at 47 degree Celsius? कब? 47 डिग्री सेल्सियस पे। बेटा यूआरएमएस का फॉर्मूला क्या है अपने पास?
Under root three R T by M, right. यहां पे लगाया under root three R, temperature नहीं पता, T upon molar mass hydrogen का कितना होगा बेटा, टू। अब कहोगे सर इसको केजी में लिखो, अरे का है भैया दोनों तरफ कैंसिल हो जाएगा अभी तो। देखो लिखना चाहिए केजी में, पर मुझे पता है यहां लिखूं मैं टू ग्राम होता है ना, टू इंटू टेन की पावर माइनस थ्री, उधर भी लिख ले यार, लिख ले इन केजी। अब ठीक है, इधर U R M S oxygen का अंडर रूट थ्री आर, बेटा ये टेम्परेचर कितना हो जाएगा, सैतालीस प्लस दो सौ तिहत्तर है ना, सात तीन दस, आठ चार बारह, तीन सौ बीस kelvin, three R into three twenty upon molar mass बत्तीस इंटू टेन की पावर माइनस थ्री। भाई मोलर मास तो ग्राम में होता है, बत्तीस ग्राम, तो इसको केजी में कन्वर्ट कर लिया। अब देखो टेन की पावर माइनस थ्री, टेन की power minus three cancel, three R three R cancel, दोनों तरफ स्क्वायर कर लिया, टी बटे टू, तीन सौ बीस बटे बत्तीस, तो ये हो गया बत्तीस में बत्तीस दस, टी इज इक्वल्स टू बीस केल्विन। ए आया, ए बीस केल्विन, सभी का आ गया ए बीस kelvin. Clear. Next, what will be the temperature when the RMS velocity is double of that at 300 Kelvin? What will be the temperature when the RMS velocity is double of that at 300 Kelvin? क्या पूछ रहा है? What is the temperature when the RMS velocity, किस टेम्परेचर पे, हमने मान लिया T टेम्परेचर पे, What is the temperature when RMS velocity, हमने कहा T टेम्परेचर पे, is double of the RMS velocity at 300 Kelvin. 300 Kelvin की बेटा formula under root three R T by M, two times of under root three R T की जगह 300 बटे, ये तो पूछ रहा है at what temperature, what will be the temperature when the RMS velocity is double of that at 300 Kelvin. So RMS velocity at T temperature is 2 times of RMS velocity at 300. Under root 3 RT by M, 2 times of under root 3 RT by M. तो बेटा यहाँ से 3R 3R M M cancel, root square करते हैं बेटा, तो रूट टी का टी, 2 का स्क्वायर 4 और रूट के बाहर 300, कितना हो गया बेटा 1200 केल्विन, 1200 केल्विन, 1200 केल्विन। क्लियर है, 1200 केल्विन, डी 1200 केल्विन।
डी, डी, डी और बी में बच्चे हमेशा कंफ्यूज रहते हैं। डी बेटा 600 नहीं आएगा ना, इसको स्क्वायर नहीं किया होगा तुमने, दोनों तरफ स्क्वायर करो, इसका रूट हटेगा टी, इसका स्क्वायर 4 इंटू तीन सौ। Clear? Next UP UK PMT 2015, ठीक है, तो ये यूनाइटेड किंगडम का सवाल लेके आए हैं जहां से मैंने अंग्रेजी सीखी है। यूके पीएमटी, यूके पीएमटी 2015। The RMS speed of oxygen molecule in a gas at 27 degree Celsius would be given by, हमसे क्या मांग रहा है? U RMS of oxygen molecule in a gas at 27 degree Celsius. तो बेटा U RMS under root three R T बटे एम, ठीक है, आइए वैल्यूज रखते हैं। अंडर रूट थ्री आर की वैल्यू मैंने बताई एसआई यूनिट 8.314, टी बेटा टेम्परेचर 27 डिग्री सेल्सियस 273 जोड़ा 300 upon molar mass of oxygen in SI unit. तो बेटा ऑक्सीजन का मोलर मास कितना होगा? 32 ग्राम होता है, हमें एसआई यूनिट में रखना है। सो 32 इंटू 10 की power minus three. Now you can solve this. Clear? Clear? बताओ क्या आ रहा है, सॉल्व करो। यू आर एम एस किसका? ऑक्सीजन मॉलिक्यूल का, कब? 27 डिग्री सेल्सियस पे। तो under root three R T by M, three R T की जगह अपन ने सत्ताईस प्लस दो सौ तिहत्तर तीन सौ हो गया, एम अपन ने 32 ग्राम की जगह बत्तीस इंटू टेन की पावर माइनस थ्री। बताएं क्या आ रहा है? ए आ रहा है। आओ देखते हैं। अंडर रूट, अच्छा आंसर्स दूर दूर है क्या? साढ़े चार सौ मतलब पांच सौ, हजार, चार पॉइंट एट, नौ। आंसर बहुत दूर दूर है, अप्रोक्सीमेशन करेंगे अपन, है ना, और अप्रोक्सीमेशन करते हैं। आंसर्स बहुत फार अपार्ट हैं। Let's do approximation. So 3 into eight point three one four को 8 ले लेते हैं, इंटू तीन सौ अपॉन बत्तीस इंटू टेन की पावर माइनस थ्री। ठीक है, मैंने अप्रोक्सीमेशन स्टार्ट कर दिया। क्यों? क्योंकि आंसर्स बहुत दूर है, 483, 966, 4.83 बहुत दूर दूर है। अच्छा, एट वन ज़ा एट, एट फोर ज़ा थर्टी टू, ये तो बाहर जा सकता है। कितना हो गया? अंडर रूट थ्री थ्री ज़ा नाइन, नौ सौ, ये हजार ऊपर गया, ठीक है, अपॉन कितना है? 4। तो 900 तो रूट से बाहर ला सकते हैं आप, 900 रूट के बाहर आके 30, 4 रूट से बाहर आके 2, 10 की पावर माइनस ऊपर जाके हजार, हजार में से 100 एक टेन अंदर छोड़ दें, हंड्रेड में से बाहर आया टेन और एक बचा रूट टेन, बोलो सही है। थ्री इंटू थ्री हंड्रेड नौ सौ हो गया, नौ सौ बाहर आया तीस हो गया, चार को दो ले लिया, टेन पावर माइनस के ऊपर जाके टेन की पावर थ्री, यहां से हंड्रेड का स्क्वायर रूट टेन और टेन रूट अंदर है, इसको रूट नाइन कर लेते हैं अप्रॉक्स, तो अप्रॉक्स तीस इंटू दस अपॉन दो, इसको करीब करीब रूट नौ मान लिया जाए, आ जाओ, है ना, अप्रोक्सीमेशन, तो ये तीन आ जाएगा। सो अप्रोक्सीमेटली इक्वल टू तीस इंटू दस इंटू तीन बटे दो कितना हो जाएगा, थ्री थ्री जा नाइन, नौ सौ बटे दो, साढ़े चार सौ अप्रॉक्स, तो साढ़े चार सौ अप्रॉक्स चार सौ तिरासी से मैच कर रहा है। ए, बोलो क्लियर, थ्री थ्री जा नाइन, नौ सौ। तो ये सब अप्रोक्सीमेशन आप भी करना भैया पेपर में। अब रूट दस की वैल्यू कौन निकालेगा, मैंने कहा यार ऑप्शन इतने दूर दूर हैं, चार सौ तिरासी, नौ सौ छाछठ, चार, नौ, मैंने कहा अप्रोक्सीमेशन करते हैं, ऑप्शन ए, यस, क्लियर। चलो नेक्स्ट, केरला सीईई 2015। चलो, the ratio of RMS speed of an ideal gas molecule at pressure P to that at pressure 2P is, बताएं बेटा ये प्रेशर वाला फॉर्मूले पूछ रहा है, URMS के फॉर्मूले under root three R T by M under root three K T upon mass of gas molecule under root three P by D, यही था। तो बेटा इसमें से प्रेशर वाला लगाएंगे, the ratio of RMS speed of an ideal gas molecule at pressure P to that at pressure 2P is, तो बेटा प्रेशर से डायरेक्टली प्रोपोर्शनल रूट प्रोपोर्शनल दिख रहा है, so U directly proportional to root P, तो अपन लिख सकते हैं U1 by U2 under root P1 by P2, under root P1 पहले प्रेशर कितना है P, बाद में कितना है 2P, तो कितना हो गया under root one by two, so one upon root two. C सभी का आ गया one is to root two, one is to root two, सभी का आ गया one is to root two, C. Next, West Bengal JEE 2015। चलो क्या है, the RMS speed of oxygen is V at particular temperature. If the temperature is doubled and oxygen molecule dissociate into oxygen atoms, the RMS speed becomes, बताएं।
बताएं। The RMS speed of oxygen is V at a particular temperature, ठीक है, तो ये मेरे पास ऑक्सीजन है, इसकी R S, RMS speed V दे रखी है at a particular temperature, temperature T मान लेते हैं। फिर क्या है, if the temperature is doubled, हमने क्या किया, टेम्परेचर डबल कर लिया, तो टेम्परेचर को अपन टू टी लिख लेते हैं। And oxygen molecule dissociates into oxygen atom, molecule dissociate करके एटम्स में बिखर गया यूं, यहां देखो oxygen molecule dissociates into oxygen atoms, तो ऑक्सीजन मॉलिक्यूल डिसोसिएट करके एटम्स में बिखर गया। द आरएमएस स्पीड बिकम्स, अब आरएमएस स्पीड कितनी होगी बेटा, आरएमएस स्पीड किस पे किस पे डिपेंड करती है, U RMS under root three R T by M पे। तो बेटा यहां से यहां देखो मोलर मास भी तो चेंज होगा, मॉलिक्यूलर मास। अभी ये ऑक्सीजन का मॉलिक्यूल कंसीडर कर रहे थे, अब ये क्या कर रहे हैं, oxygen molecule dissociates into oxygen atoms. मान लो बेटा इस मॉलिक्यूल का मास हमने m लिया, तो बेटा इन एटम्स का मास क्या हो जाएगा, m by two, m by two. अब तो आप इसकी स्पीड बताओगे ना, ये, ये बिखर गए ना दो पार्ट में, डिसोसिएट्स इनटू ऑक्सीजन एटम्स। तो पहले अगर इसका मोलर मास m था, अब मोलर मास m by two हो जाएगा, एक एक ऑक्सीजन एटम है ना, या इसका मॉलिक्यूलर मास m था स्मॉल m, तो m by two, m by two जैसे समझो, है ना। तो बेटा कितना हो जाएगा, आ, यहाँ का, यहाँ का हमें पता नहीं, आ, इसको अपन लिख लेते हैं u1 और ये u2 हमें पता नहीं। So u2 upon u1, u2 हो जाएगा under root three R, temperature कितना है two T by M, M कितना है m by two, और u1 हो जाएगा under root three R T बटे m। तो root three R, root three R, T, T, M, M cancel, ये ऊपर गया टू, कितना हो जाएगा रूट फोर, यानी ये हो गया two. So U two upon U one is equals to two. U one कितना है बेटा v, so U two upon V is equals to two, U two is equals to two V, two V. Clear, option C. Next phase one 2016 क्या है, The molecules of a given mass of a gas have RMS velocity of 200 meter per second at 27 degree Celsius and 1.0 into 10 की power 5 Newton per meter square pressure. When the temperature and pressure of gas are respectively 127 degree Celsius and 0.05 into 10 power 5 Newton per meter square, the RMS velocity of its molecule is. बताएं बच्चों कैसे करेंगे इसको।
जब टेम्परेचर 27 है और प्रेशर ये है तो वेलोसिटी इतनी है। U1 हमको दे रहा है 200 मीटर पर सेकेंड जब प्रेशर और टेम्परेचर, फिर when the temperature and pressure of gas are respectively change कर दिया, द आरएमएस वेलोसिटी तब कितनी होगी। टेम्परेचर बेटा 127 कर दिया, 127 प्लस 273 400 केल्विन। प्रेशर भी बेटा बदल दिया है, प्रेशर पहले से कम कर दिया है 0.05। अब क्या किया जाए, देखो बेटा प्रेशर तो दिया है पर डेंसिटी तो दी नहीं है, प्रेशर तो दिया है पर डेंसिटी तो दी नहीं है, तो प्रेशर डेंसिटी वाला खेल तो नहीं खेल सकते, है ना। यूआरएमएस का कौन सा फॉर्मूला लगाऊं मैं, ये तो लगा ही नहीं सकता मैं ये वाला, क्योंकि अपने पास डेंसिटी नहीं है, ये तो दी नहीं अपने को। प्रेशर दे रखा है पर डेंसिटी नहीं, पर टेम्परेचर दिया है और एम तो दोनों बार सेम होगा, तो अपन इस फॉर्मूले से खेल सकते हैं। भाई मोलर मास तो दोनों टाइम सेम ही होगा, आर की वैल्यू दोनों टाइम सेम होगी, 3 कांस्टेंट है, तो बेटा U is proportional to root T, खत्म। ये तो लगा नहीं सकते, डेंसिटी नहीं पता अपने को, अपने को पता भी नहीं डेंसिटी चेंज होती है कि नहीं होती है, अपने को पता है कि डेंसिटी चेंज होगी कि नहीं प्रेशर चेंज करने पे। यहां देखो सेफ है, मोलर मास तो नहीं चेंज होगा, किसी गैस का मोलर मास तो चेंज नहीं होगा, आर कांस्टेंट है, 3 कांस्टेंट है, U is proportional to root T, खत्म यहां से सवाल। देखो ना इसमें बाकी चीजें तो कांस्टेंट है सब, वो चेंज भी नहीं हो सकती, वहां डेंसिटी का टर्म है, डेंसिटी हो सकता है चेंज हो, खत्म। U two upon U one, U one कितना है 200, U two under root T two by T one, T two कितना है 400, टी वन कितना है 300, रूट चार बाहर आके दो हो गया, दो इंटू दो सौ और नीचे रूट तीन, चार सौ बटे रूट तीन।
डी। चलो नेक्स्ट सवाल पे चलते हैं। नेक्स्ट 2018 क्या है? At what temperature will the RMS speed of oxygen molecules become just sufficient for escaping from the Earth's atmosphere? Oh, at what temperature will the RMS speed of oxygen molecule become just sufficient for escaping from Earth's atmosphere? Oxygen molecule की इतनी स्पीड हो जाए, ऑक्सीजन मॉलिक्यूल की इतनी स्पीड हो जाए कि वो एस्केप कर जाए from earth atmosphere. At what temperature will the RMS speed of oxygen molecule become just sufficient for escaping from the Earth's atmosphere? यानी, यानी U RMS at what temperature RMS speed of oxygen molecules at some temperature become just sufficient for escaping, मतलब ये किसके बराबर हो जाए? अर्थ की एस्केप वेलोसिटी के बराबर हो जाए। बेटा अर्थ की एस्केप वेलोसिटी कितनी होती है? अर्थ की एस्केप वेलोसिटी कितनी होती है? अर्थ की एस्केप वेलोसिटी होती है करीब करीब 11 किलोमीटर पर सेकेंड, 11.2 होती है एस्केप वेलोसिटी। एस्केप वेलोसिटी कितनी होती है अर्थ की? करीब करीब 11 kilometre per second, 11.2 kilometre per second approx मैंने 11 लिख दिया। यानी U RMS of oxygen at temperature T is nearly equal to 11 kilometre per second. बेटा यू आर एम एस क्या होगा? Under root 3 R T upon molar mass oxygen का कितना होगा? 32 इंटू टेन की पावर माइनस थ्री। भाई ऑक्सीजन का मोलर मास 32 ग्राम होता है, यहाँ केजी में लिखना है। Under root 3 R into T upon 32 into ten की power minus three is nearly equal to 11 kilometre है बेटा, तो 11 इंटू टेन की पावर 3 कर लिया एसआई यूनिट में। एसआई यूनिट दोनों तरफ अगर स्क्वायर करें, आर की वैल्यू भी नहीं रखी अभी, आर की वैल्यू भी रखनी पड़ेगी, दोनों तरफ स्क्वायर कर देते हैं अभी। 3 आर टी अपॉन 32 इंटू टेन की पावर माइनस थ्री जरा देखो यहाँ पे कुछ डेटा गिवन है। हम्म, यहाँ देखो mass of oxygen molecule, Boltzmann constant, ये वैल्यूज आपको गिवन भी थी। तो अपन क्या किया जाए, अपन ये फॉर्मूला ना यूज करके देखो यहाँ पे देखो कुछ इंफॉर्मेशन गिवन है। क्या गिवन है? मास ऑफ ऑक्सीजन मॉलिक्यूल ये आपको गिवन है, बोल्ट्जमैन कांस्टेंट केबी की वैल्यू आपको गिवन है, आपको कुछ वैल्यूज यहाँ पे दे रखी है, mass of oxygen molecule, Boltzmann constant. तो अपन यूआरएमएस का ये वाला फॉर्मूला लगाएं, इसका ये फॉर्म लगाएं under root three K T by M, क्योंकि अपने को बोल्ट्जमैन कांस्टेंट की वैल्यू भी गिवन है, अपने को mass of oxygen molecule given है, मोलर मास नहीं, mass of oxygen molecule given है, तो अपन वो वैल्यूज रख सकते हैं। Is nearly equal to 11 kilometre per second, तो हम लोग लिख सकते हैं 11 इंटू टेन की पावर थ्री एसआई यूनिट में। बेटा इसका स्क्वायर करेंगे थ्री के टी बाय एम, इधर भी स्क्वायर हो जाएगा 11 इंटू 11, टेन की पावर थ्री का स्क्वायर टेन की पावर सिक्स। बेटा थ्री इंटू के की वैल्यू कितनी है one point three eight into ten की power minus twenty three, one point three eight into ten की पावर माइनस ट्वेंटी थ्री। टेम्परेचर हमें नहीं पता, upon mass of oxygen molecule कितना है two point seven six into ten की power minus twenty six is equals to eleven into eleven into ten की पावर सिक्स। ठीक है, और सॉल्व करें, यहां से पॉइंट हटा, यहां से पॉइंट हटा, वन थर्टी एट टू जा टू एट जा सिक्सटीन, वन गया हासिल, टू थ्री जा सिक्स, वन सेवन, टू वन जा टू, ये टू से कट गया सीधा सीधा। टेन की पावर माइनस ट्वेंटी सिक्स ऊपर जाएगा बेटा, कितना हो गया तीन बटे दो, टेन की पावर माइनस ट्वेंटी सिक्स ऊपर आके ऐड हुआ, minus twenty three plus twenty six क्या हो जाएगा टेन की पावर थ्री इंटू टी, ये eleven into eleven into ten की पावर सिक्स, ये इधर आके टेन की पावर थ्री कर देगा, t is equals to eleven into eleven into two by three, और टेन की पावर थ्री इधर आके माइनस हुआ, कितना हुआ टेन की पावर थ्री। सो टी की वैल्यू कितनी हो गई इलेवन इलेवन ज़ा वन ट्वेंटी वन इंटू टू बटे थ्री इंटू टेन की पावर थ्री, तो ये हो जाएगा टू वन ज़ा टू, टू टू ज़ा फोर, टू वन ज़ा टू बटे थ्री इंटू टेन की पावर थ्री, ये हो जाएगा थ्री एट ज़ा twenty four, zero twenty, three six ज़ा एटीन, ट्वेंटी, थ्री सिक्स ज़ा एटीन इंटू टेन की पावर थ्री। तो बेटा टेम्परेचर हो गया eight point zero six six into ten की पावर फोर केल्विन। पॉइंट इधर ले जाएं, उधर एक टेन की पावर बढ़ा लें, eight point zero six six into ten की पावर फोर कितना हुआ eight point zero six six approx किससे मैच कर रहा है, इससे।
8.360 इंटू टेन की power 4 kelvin. Clear? B. Next molecular velocities. तो बेटा तीन तरह की मॉलिक्यूलर वेलोसिटीज जो फेमस होती हैं, कौन कौन सी? Root mean square velocity, average velocity, most probable speed, MPS, है ना। तो उन तीनों को जल्दी से पढ़ते हैं हम लोग। सबसे पहले क्या है? एवरेज वेलोसिटीज। तो आपके पास मान लो बहुत सारे मॉलिक्यूल्स हैं, एक की वेलोसिटी v1 है, एक की वेलोसिटी v2 है, एक की वेलोसिटी v3 है, करते करते किसी की वेलोसिटी vn है। तो बेटा एवरेज वेलोसिटी क्या हो जाएगी? U, V average क्या हो जाएगा? सभी को पता है सर एवरेज क्या होता है, v1 plus v2 plus v3 dash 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 vn divide by n। बेटा गैसेस सिस्टम में जो एवरेज वेलोसिटी होती है वो कितनी आती है? गैसेस सिस्टम की एवरेज वेलोसिटी आती है under root eight R T upon pi M, under root eight R T by pi M. बेटा अगर मैं आर की जगह के रखना चाहूं तो मैं क्या लिख सकता हूं? Under root eight K T upon pi और कैपिटल एम की जगह स्मॉल एम। अगर इसको मैं प्रेशर और डेंसिटी के टर्म्स में लिखना चाहूं तो लिख सकता हूं बिल्कुल। आर टी बाई एम क्या आता है? पी बाई डी आता है, आपने देखा था। तो कितना हो जाएगा? अंडर रूट एट पाई तो रहेगा, पी बाई डी, ये under root eight R T by pi M, ये वाला याद रखिएगा, ये सब वैसे केमिस्ट्री का पार्ट हो जाता है, ये वाला याद रखें, ठीक है। Under root eight R T by pi M, ठीक है। अपन आर की जगह के रख देंगे तो फिर मोलर मास की जगह एक मॉलिक्यूल का मास, और आर टी बाई एम क्या होता है? पी बाई डी होता है, ठीक है। नेक्स्ट क्या है बेटा? रूट मीन स्क्वायर वेलोसिटी, ये आप जान ही चुके हो, इस पे क्या ही बात करनी है। यू आर एम एस आप सबको पता है क्या है, under root three R T by M which is equals to under root three, R की जगह के रखा, के टी अपॉन मॉलिक्यूल का mass is equals to under root three P by D, ये आप सबको पता ही है। नेक्स्ट बेटा है मोस्ट प्रोबेबल वेलोसिटी। अब ये क्या होती है? मान लो आ, इस कमरे में हजार मॉलिक्यूल है और उसमें सौ मॉलिक्यूल की स्पीड है दस मीटर पर सेकेंड, दो सौ मॉलिक्यूल की स्पीड है बीस मीटर पर सेकेंड, और कितना हजार मॉलिक्यूल थे ना, और सात सौ मॉलिक्यूल की स्पीड है पांच मीटर पर सेकेंड। अब मैंने आंख बंद करके एक मॉलिक्यूल पकड़ा, इस मॉलिक्यूल की स्पीड क्या होने की प्रोबेबिलिटी ज्यादा है?
100 मॉलिक्यूल की स्पीड 10, 200 मॉलिक्यूल की स्पीड 20 और 700 मॉलिक्यूल की स्पीड 5। 100 मॉलिक्यूल की स्पीड मैंने क्या बोली, 10 है, 200 मॉलिक्यूल की स्पीड क्या है, 20 है, और 700 मॉलिक्यूल की स्पीड 5। मैंने आंख बंद करके एक मॉलिक्यूल उठाया, क्या प्रोबेबिलिटी है कि इसकी, मतलब सबसे ज्यादा प्रोबेबिलिटी क्या है इसकी, इसकी स्पीड की होने की प्रोबेबिलिटी सबसे ज्यादा क्या है, मोस्ट प्रोबेबली इसकी स्पीड क्या होगी, ये इंग्लिश का टर्म होगा, लाइन मैंने सही बोला था, मोस्ट प्रोबेबली इसकी स्पीड 5 होगी। इसको बोलते हैं मोस्ट प्रोबेबल स्पीड। ज्यादातर मॉलिक्यूल्स की यही स्पीड हो, most probable velocity, maximum fraction of molecules possess this velocity, maximum fraction of molecule possess this velocity। ठीक है बेटा, इसको VMPS बोलते हैं, मोस्ट प्रोबेबल स्पीड। ये होती है under root two R T by M. R की जगह के रखना चाहूं तो under root two K T upon एक मॉलिक्यूल का मास, और under root two R T by M की जगह क्या रख सकते हैं, P by D, under root two P by D, under root two R T by M, R की जगह के रख दिया, under root two K T by एक मॉलिक्यूल का मास, और आर टी बाई एम की जगह पी बाई डी भी रख सकते हैं। नेक्स्ट क्या है बेटा, मैक्सवेल स्पीड्स डिस्ट्रीब्यूशन लॉ। बहुत सिंपल चीज है। यहां मैं लूंगा फ्रैक्शन ऑफ मॉलिक्यूल्स, यहां मैं लूंगा वेलोसिटी, ये बन गया ग्राफ। ठीक, ऐसा बन गया ग्राफ। अब जरा ध्यान से देखें इसको, ये क्या है बेटा, फ्रैक्शन ऑफ मॉलिक्यूल्स, और इधर क्या है, वेलोसिटी है। मतलब यहां मान लो वेलोसिटी कुछ वैल्यू 10 मीटर पर सेकंड, ऐसी मान लो, तो 10 मीटर पर सेकंड इतने मॉलिक्यूल के फ्रैक्शंस, यहां फ्रैक्शन है, तो इतने मॉलिक्यूल्स की स्पीड 10 मीटर पर सेकंड है। यहां मान लो स्पीड हो गई 20 मीटर पर सेकंड, तो इतने मॉलिक्यूल्स की स्पीड 20 मीटर पर सेकंड है, तो इतने मॉलिक्यूल्स की स्पीड 30 मीटर पर सेकंड है। ठीक है, तो ये डिस्ट्रीब्यूशन ऑफ वेलोसिटी है। इधर मैंने क्या लिया, फ्रैक्शन ऑफ मॉलिक्यूल्स लिए, मतलब कितने फ्रैक्शन, कितने परसेंटेज ऑफ मॉलिक्यूल्स की क्या स्पीड होगी, और यहां स्पीड ली। बेटा मोस्ट प्रोबेबल स्पीड आपको कहां पे दिख रही, मुझे ये दिख रही है, ये एवरेज भी नहीं होती, सबसे ज्यादा भी नहीं होती, ये क्या होती है? Most probable maximum number of fraction of molecules की यही स्पीड है। ध्यान से देखो, ये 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 मैक्सिमम फ्रैक्शन ऑफ मॉलिक्यूल्स की स्पीड क्या है? ये वाली, ये this is what, this is what, this is V M P S, most probable. ठीक है, मैक्सिमम नंबर ऑफ मॉलिक्यूल्स की क्या है? मैक्सिमम नंबर ऑफ मॉलिक्यूल्स की जो स्पीड है उसको हम लोग बोलते हैं मोस्ट प्रोबेबल। एक बच्चा बोल रहा है सर स्पीड डालो, थोड़ी सी हेल्थ मेरी नहीं सही चल रही है आज स्टार्टिंग के लेक्चर से आपको समझ में आ रहा होगा, कुछ लेक्चर के पहले मैंने कहा भी था कि मेरे को शायद उम्मीद में, खैर नहीं, आगे पढ़ते हैं, इसके बारे में बात नहीं करते हैं। चलो बस बस खत्म पे है, बस खत्म पे है, एंड पे एकदम, ठीक है, लास्ट पे एकदम। हाँ, तो मैंने क्या बोला, इधर क्या है फ्रैक्शन ऑफ मॉलिक्यूल, इधर वेलोसिटी है। तो सबसे ज्यादा नंबर ऑफ मॉलिक्यूल्स की वेलोसिटी ये वाली है, देखो इधर वेलोसिटी बढ़ रही है, ये जो वेलोसिटी है ये सबसे ज्यादा फ्रैक्शन ऑफ मॉलिक्यूल्स ने ली है, तो ये कौन सी वेलोसिटी हो गई? वी मोस्ट प्रोबेबल स्पीड। ठीक है, इससे थोड़ी सी ज्यादा वैल्यू होती है किसकी? वी एवरेज की, और इससे थोड़ी सी ज्यादा वैल्यू होती है वी आर एम एस की। ठीक है, सो वी आर एम एस सबसे ज्यादा होती है, then comes V average and then comes V most probable speed. ठीक है, सबसे ज्यादा वी आर एम एस होती है, फिर वी एवरेज, फिर वी एम पी एस। दिख रहा है सबसे ज्यादा वैल्यू किसकी है? वी रूट मीन स्क्वायर की, फिर वी एवरेज, फिर वी मोस्ट प्रोबेबल स्पीड। ठीक है, इसको आप ऐसे याद रखते हो, R greater than A greater than M, RAM, root mean square speed सबसे ज्यादा, फिर एवरेज, फिर क्या हो गया आपके पास most probable speed, RAM, root mean square, फिर एवरेज, फिर मोस्ट प्रोबेबल, रैम है ना, कंप्यूटर में रैम होती है, वैसे आप इसको याद रख सकते हो। ठीक है बेटा, आर, अ, रूट मीन स्क्वायर कितनी होती है? Under root three R T by M. Average कितनी होती है? Under root eight R T by pi M. और मोस्ट प्रोबेबल कितनी होती है? Under root two R T by M. बेटा R T by M, R T by M cancel, root three greater than under root eight by pi greater than root two. Eight by pi करीब करीब टू पॉइंट फाइव आ जाएगा, root three greater than root two point five greater than root two. तो बेटा ये ऑर्डर हो गया और ये इनका रेशियो हो गया। Clear clear. RAM, root mean square, फिर एवरेज, फिर मोस्ट प्रोबेबल। ठीक, रेशियो बेटा ये दिख रहा है, क्लियर? सबसे ज्यादा देखो आरएमएस। एमपीएस कैसे पहचानोगे ग्राफ से? बेटा जिन मॉलिक्यूल्स के लिए सबसे ज्यादा फ्रैक्शन ऑफ हो, सॉरी, जिस स्पीड के लिए सबसे ज्यादा फ्रैक्शन ऑफ मॉलिक्यूल्स जिस स्पीड को ले रहे हो वो एमपीएस है ना। एमपीएस कैसे मिलेगा? वो स्पीड जिसके लिए सबसे ज्यादा फ्रैक्शन ऑफ मॉलिक्यूल्स हो वो एमपीएस है। तो बेटा रैम का मैंने आपको ऑर्डर ही बता दिया, ऑर्डर ही बता दिया, आरएमएस सबसे ज्यादा, फिर एवरेज, फिर most probable. RMS under root three R T by M, average under root eight R T by pi M, pi M, और most probable under root two R T by M. R T by R T में M cancel, root three greater than root eight by pi greater than root two, eight by pi हो गया टू पॉइंट फाइव और वो रूट टू। क्लियर? क्लियर? याद रखेंगे V R M S greater than V average greater than V M P S, है ना। आर ए एम क्या आया? Under root two, sorry root three greater than root eight by pi greater than root two. और एट बाई पाई को मैंने करीब करीब कितना बताया? ठीक, रैम रूट मीन स्क्वायर, फिर एवरेज, फिर मोस्ट प्रोबेबल। लास्ट टॉपिक बेटा mean free path. Mean free path क्या होती है? मीन फ्री पाथ क्या होती है बेटा? ये देखो मॉलिक्यूल्स हैं, तो मॉलिक्यूल ने एक मॉलिक्यूल से कोलिजन किया, थोड़ी देर बाद दूसरे से कोलिजन किया, थोड़ी देर बाद दूसरे से कोलिजन किया, थोड़ी देर बाद तीसरे से कोलिजन किया, कोलिजन होते रहते हैं गैस के अंदर। एक कोलिजन होने के बाद दूसरे कोलिजन तक के बीच का जो डिस्टेंस है उसको बोलते हैं मीन, उसको बोलते हैं फ्री पाथ, उसको बोलते हैं। मान लो यहाँ पे बहुत सारे मॉलिक्यूल्स हैं, एक मॉलिक्यूल ने दूसरे से कोलिजन किया, थोड़ी देर बाद तीसरे से किया, थोड़ी देर बाद चौथे से किया, थोड़ी देर बाद पांचवें से। एक कोलिजन से दूसरे कोलिजन के बीच में जहां तक आराम मिला, जहां तक वो आराम से चल सकता है दूसरे कोलिजन, उसको बोलते हैं फ्री पाथ, है ना। तो इसको हमने बोला लैम्डा वन फ्री पाथ। फिर अगले कोलिजन तक फिर आराम से चला लैम्डा टू, फिर अगले तक लैम्डा थ्री, इस तरह से लैम्डा फोर। तो इस तरह से जितनी भी फ्री पाथ्स हैं उन सब का अगर हम एवरेज ले लें तो उसको हम बोलते हैं फिर क्या, mean free path. Free path समझ में आ गई? फ्री पाथ समझ में आ गई आपको? फ्री पाथ क्या है? एक मॉलिक्यूल है, एक जगह कोलिजन किया, दूसरे से कोलिजन करने में जो डिस्टेंस कवर किया ये फ्री पाथ है, अभी आराम से चल रहा है। फिर अगला कोलिजन और देर बाद कर रहा है, फिर आराम से चल रहा है, फिर अगला कोलिजन और देर बाद फिर आराम से चल रहा है, तो इसको बोलते हैं फ्री पाथ, ठीक है। इन सारी फ्री पाथ का हम एवरेज निकालें उसको बोलते हैं mean free path. The average distance travelled by a molecule between two successive collision, the average distance travelled by a molecule कहां, between two successive collision is known as mean free path. दो सक्सेसिव कोलिजन के बीच का जो डिस्टेंस है एवरेज, मीन फ्री पाथ, इसको लैम्डा एम बोल सकते हैं, लैम्डा वन जितनी फ्री पाथ ट्रेवल की हैं उनका एवरेज निकाल दो तो मीन फ्री पाथ हो जाता है, ठीक है। लैम्डा एम की वैल्यू होती है बेटा one upon under root two N pi D square. ये क्या है? Mean free path. एन क्या है बेटा? एन है number of molecules per unit volume, इसको नंबर डेंसिटी भी बोला जाता है। Number of molecules per unit volume, इसको नंबर डेंसिटी भी बोलते हैं। और डी क्या है? Diameter of molecule. Lambda M क्या है? मीन फ्री पाथ, दो कोलिजन्स के बीच का जो डिस्टेंस है, एक मॉलिक्यूल आया, दूसरे मॉलिक्यूल से कोलाइड किया, थोड़ी देर बाद तीसरे से किया, थोड़ी देर बाद चौथे से किया, तो ये जो डिस्टेंस ट्रेवल कर रहा है between two collisions, two successive collision, इसको बोलते हैं फ्री पाथ। तो ये पहली फ्री पाथ, दूसरी फ्री पाथ, तीसरी, इन सब का एवरेज निकाल दिया, मीन फ्री पाथ। क्या है? One upon root two N pi D square. N क्या है बेटा? Number of molecules per unit volume, इसको नंबर डेंसिटी बोल देते हैं। और डी क्या है? डायामीटर ऑफ मॉलिक्यूल है। सवाल देखें, calculate the ratio of mean free path of molecules of two gases if the ratio of the number density per centimeter cube of the gases is five is to three and the ratio of diameters of the molecules of the gas is four is to five. कर पाएंगे इसको? ये कर पाएंगे? क्या क्वेश्चन है? Calculate the ratio of the mean free path of the molecules of two gases if the ratio of number density per centimeter cube of the gases is, ये नंबर डेंसिटी n का रेशियो दिया है, and the ratio of diameters of the molecule, ये d का रेशियो दिया है। आपको क्या चाहिए? Ratio of mean free path, आपको लैम्डा m का रेशियो चाहिए, ratio of mean free path. तो बेटा लैम्डा m क्या होगा? One upon root two N pi D square, यही होगा, one upon root two N pi D square, यही तो होगा, है ना। आपको इसी का रेशियो चाहिए बेटा। अब रूट टू तो दोनों में सेम होगा, पाई की वैल्यू दोनों में सेम होगी, यानी lambda M is inversely proportional to N D square. तो अपन एक काम कर सकते हैं, lambda one upon lambda two inversely proportional है तो उल्टा उल्टा हो जाएगा, N two into D two का स्क्वायर बोले सही है, उल्टा प्रोपोर्शनल है ना, inversely. So lambda one upon lambda two, तो इसकी क्वांटिटीज ऊपर चली गई, इसके नीचे। N two into D T का स्क्वायर, एन टू बेटा, if the ratio of the number density percentage is five is to three, तो एन टू हो गया थ्री इंटू डी टू का square and the ratio of the diameters of the molecules, D two हो गया पांच, पांच का स्क्वायर पच्चीस, एन वन बेटा हो गया पांच और डी वन हो गया चार, चार का स्क्वायर सोलह, फाइव वन जा फाइव, फाइव फाइव जा ट्वेंटी फाइव, कितना आया पंद्रह इस टू सोलह, बी पंद्रह इस टू सोलह। चलो क्लियर बी। नेक्स्ट 2014 का सवाल क्या है? The mean free path of molecules of gas radius r is inversely proportional to, बता दो यार, तो हलवा सवाल है, खटाक से बताओ। क्लियर, बी आ गया सभी का। क्या होगा? Lambda is equals to one by root two n pi d square, है ना। रेडियस की बात की, डी क्या होता है? टू आर होता है, so lambda is proportional to d two r, two r का square four r square, so proportional to one by r square, inversely proportional to r square. Next 28, NEET 2020, चलो इसी साल सवाल आया है, क्या है? The mean free path for a gas with molecular diameter d and number density n can be expressed as, सीधा सीधा फॉर्मूला पूछ लिया 2020 में, वन अपॉन क्या होगा, सीधा सीधा फॉर्मूला पूछा इस बार तो, one upon root two n pi d square. Clear है सभी का? क्लियर है? तो यहाँ पे आपका आज काइनेटिक थ्योरी ऑफ गैस भी खत्म होता है। इसके बाद हम लोग एस एच एम पढ़ेंगे और उसके बाद वेव्स पढ़ेंगे, ठीक है। तो ये टॉपिक आपका हो गया समाप्त।
तो आज का लेक्चर यहीं करते हैं समाप्त। अब आपको Practice Sheet डाउनलोड करनी है, उसको सॉल्व करना है। नेक्स्ट क्लास कोशिश करेंगे आपकी वेंसडे को लगा दी जाए एसएचएम की। आपका सिलेबस अब तेज़ी से भगाना पड़ेगा भाई, है ना, एग्जाम पास आ गए हैं, ठीक है। देखो और ऑप्शन कोई बचेगा नहीं, तुम लोग इतना भी विरोध करो, मल्टीपल लोग को आना ही पड़ेगा, ठीक है, ठीक है। तो मल्टीपल लोग आएंगे तभी ये काम हो पाएगा, ठीक है। चलो चला जाए हम, ठीक है। तो जाते जाते बात कर लेते हैं। सिर दर्द हो तो खाइए, पढ़ाई करते रहें। All the very best.